नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। यह है let's crack UPSC CSE Unacademy और आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और दोस्तों यहाँ पर हम आज एक इम्पॉर्टेंट वीडियो यहाँ पर करने जा रहे हैं जिसके अंदर हम ancient history से जुड़ी हुई जितनी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज है उसको यहाँ पर कवर करेंगे। जब इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज की मैं बात यहाँ पर कह रहा हूँ तो यहाँ पर हम जनरल जो टर्मिनोलॉजीज हैं उनको यहाँ पर कवर करेंगे। इसके अलावा कुछ टर्मिनोलॉजीज ऐसी होती हैं ये जो टर्म बेस्ड क्वेश्चन यूपीएससी पूछता है उसके लिए हम यहाँ पर इस वीडियो को बना रहे हैं, ठीक है। अब यूपीएससी टर्म बेस्ड क्वेश्चन कई तरह से पूछता है। करंट अफेयर भी अगर आप पढ़ते हैं तो करंट अफेयर से भी टर्म बेस्ड क्वेश्चन यूपीएससी पूछ लेता है। अगर कोई प्लेस न्यूज़ में है, कोई जगह न्यूज़ में है, किसी खास तरह की ट्राइब या कोई प्रैक्टिस न्यूज़ में है तो पूछ सकता है। उसी तरह से history से भी यूपीएससी का एक ट्रेंड रहा है कि वो एंशिएंट और मिडिवल history से खास तौर पर इस तरह के क्वेश्चन पूछता है जो टर्म बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। अब इसमें भी क्वेश्चन कई प्रकार से पूछता है। जैसे अगर आप नॉर्मली history पढ़ रहे हैं तो वहाँ से आप उन सवालों के जवाब दे सकते हैं। जैसे आप कुछ साम्राज्य पढ़े, किसी राजाओं के बारे में पढ़ा, राजाओं से जुड़े टाइटल्स आपने पढ़े, उसके अलावा साम्राज्यों की कैपिटल्स पढ़ी, इस तरह की जो जनरल चीज़ें हैं वो यहाँ पर हम कुछ जो चीज़ें हैं उनको कवर करेंगे। लेकिन जिस तरह से स्कॉलर्स होते हैं, लिटरेचर होते हैं, बुक्स के नाम होते हैं, किस राइटर ने कौन सी बुक लिखी, उसको हम सेपरेट वीडियो में कवर करेंगे ताकि वो एक अलग से एक टॉपिक में कवर हो जाए। वहाँ पर भी टर्म बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं। तो जो बुक्स और लिटरेचर जो होता है उनको हम एक सेपरेट वीडियो में कवर कर लेंगे कि भाई सारी बुक्स और सारे जो टेक्स्ट हैं, लिटरेचर है उसको, और पोएट्स हैं, राइटर्स हैं, वो एक सेपरेट वीडियो में ancient history के सारे राइटर्स और ऑथर्स हम कवर कर लेंगे। यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो जनरल टर्म्स हैं उनको देखेंगे, साम्राज्य से जुड़े हुए, एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़े हुए, टैक्सेस से जुड़े हुए, ये सारी चीज़ें जितनी इंपॉर्टेंट टर्म्स है यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। तो टर्म बेस्ड क्वेश्चन रहते हैं यूपीएससी में। चलिए, तो सभी दोस्तों को गुड इवनिंग। सेशन की शुरुआत हो चुकी है, ठीक है। चलिए, सेशन की शुरुआत हो चुकी है, सेशन से जुड़ेंगे और यहाँ पर आप शुरू करते हैं। अगर यहाँ पर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखेंगे, 2023 का भी अगर क्वेश्चन उठा के देखेंगे तो आपको फिर से टर्म बेस्ड क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं और काफ़ी आसान ये क्वेश्चन था। 2023 का ये जो क्वेश्चन था ये काफ़ी आसान था। कोरकई, पुम्पुहार और मुचीरी पूछ रहा है आखिर ये क्या है। तो दरअसल ये पोर्ट्स के नाम है। संगम ज़माने में साउथ इंडिया की डीप साउथ की history में संगम जो ज़माना था उसकी खास तौर पर टाइम अगर देखें 300 बीसी से 300 एडी के ज़माने में जो बंदरगाह होते थे अलग अलग साम्राज्यों के, चेरा, चोला, पांड्याज के ज़माने में ये बंदरगाह आपको देखने को मिलेंगे, उसी पर क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है। चलिए, उसके अलावा यहाँ पर पूछता है which of the following phrases defines the nature of hundi generally referred to in the sources post Harsha period. Raja Harshavardhan के जमाने के बाद का जो समय है उसमें हुंडी का मतलब आखिर क्या होता है। तो अर्ली मिडिवल से ये क्वेश्चन पूछा गया है। टर्म बेस्ड क्वेश्चन यूपीएससी पूछता है और जनरली ऐसे पूछता रहता है। उसके अलावा राइटर्स, स्कॉलर्स, उसके अलावा डिफरेंट जो सेक्ट हैं जैनिज्म में, बुद्धिज्म में, उनके ऊपर आधारित क्वेश्चन पूछ लेता है। तो यहाँ पर जितनी इंपॉर्टेंट जनरल टर्म्स हैं उसको हम कवर करते हुए चलेंगे, क्योंकि टर्म बेस्ड क्वेश्चन यूपीएससी पूछता रहता है। अगर यहाँ पर बात करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 50% डिस्काउंट चल रहा है। साथ में एक साल का आपको एक्सटेंडेड पीरियड मिलता है। 2025 के बैच पर यहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं, कोड लगाना होगा SMK live. 2025 के बैच फाउंडेशन बैच से आप जुड़ सकते हैं। और आपकी जानकारी में अगर किसी ने भी मेंस 2023 क्वालिफाई किया है और उनको इंटरव्यू की तैयारी करनी है तो बता सकते हैं। अनअकैडमी यहाँ पर फ्री मॉक इंटरव्यूज कंडक्ट करवाएगा, जिसके अंदर रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स आपको गाइडेंस देंगे। एप्लीकेशन फॉर्म जो आपका डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म होगा उसको पढ़कर बताया जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ये बिल्कुल फ्री मॉक कंडक्ट कराए जा रहे हैं अनअकैडमी के द्वारा। जुड़ने के लिए कोड लगाना होगा SMK live. चलिए अब अगर यहाँ पर बात करें तो हम थोड़ा सा सीक्वेंस मेंटेन करके चलेंगे कि शुरुआत से देखें, बिल्कुल history में अगर स्टोन एज टाइम से अगर चलते जाएं, हड़प्पा टाइम से चलते जाएंगे तो जो जो इंपॉर्टेंट टर्म्स होगी उनको उठाते हुए यहाँ पर चलेंगे। और आपकी अगर आपने history पढ़ी है तो आप देखेंगे कि आपकी रिवीजन भी यहाँ पर होगी और कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स आपको यहाँ पर जानने को मिलेंगी। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर कहता है पहली टर्म है प्री history. प्री history का मतलब है इतिहास का वो समय जब कोई डेटा, कोई रिकॉर्ड्स वगैरह कुछ भी हमारे पास नहीं मिलते हैं, इंसान लिखना भी नहीं सीखा था और किसी भी तरह का रिटर्न रिकॉर्ड हमें नहीं मिलता है, उसको कहते हैं प्री history. जैसे कि स्टोन एज का ज़माना है, उसे हम प्री हिस्टोरिक फेज भी कहते हैं। तो प्री हिस्टोरिक यहाँ पर आपको पता चलता है। प्रोटो history क्या है? प्रोटो history वो समय है जहाँ पर किसी कल्चर ने कुछ कुछ रिकॉर्ड्स शुरू करे, क्या लिखा अभी तक ये समझ नहीं आया, और एक पर्टिकुलर कल्चर जिसने कुछ लिखना शुरू करा उसके बारे में जानकारी हमें उसकी लिखावट से पता नहीं चलती। जैसे हड़प्पा, उन्होंने कुछ तो लिखा, उनकी स्क्रिप्ट कुछ हुआ करती थी, लेकिन हम उसको पढ़ नहीं पाए हैं। और ऐसी सभ्यताओं के बारे में हमें जानकारी दूसरी सभ्यताओं से मिलती है। जैसे हड़प्पा सभ्यता के बारे में काफ़ी जानकारी हमें मेसोपोटामिया की सभ्यता की स्क्रिप्ट पढ़कर मिलती है। तो ऐसा जो फेज है जहां पर लिखा तो गया है किसी सभ्यता के बारे में, लेकिन उसकी राइटिंग से हम पढ़ नहीं पा रहे हैं, हम उसको डिकोड नहीं कर पाए हैं, हम उसको डिसाइफर नहीं कर पाए हैं, ऐसे समय को कहते हैं प्रोटो history. तो एक इंपॉर्टेंट टर्म है। उसके अलावा जब आप हड़प्पा सभ्यता पढ़ते हैं तो हड़प्पा सभ्यता जो कि ब्रोंज कल्चर है, लगभग आपको 3500 से 1500 बीसी के ज़माने में आपको भारत में हड़प्पा सभ्यता और चैल्कोलिथिक फेज एक साथ चलता हुआ नजर आएगा। ठीक है, अगर यहाँ पर आप मैप देखेंगे तो आपको इस तरह से ये मैप दिखता है। हड़प्पा सभ्यता आपको यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट रीजन में मिलेगी। उसके अलावा ऐसी सभ्यताएं मिलेंगी जो कि कल्चर पर आधारित, कल्चर का कॉपर पर आधारित औजारों का इस्तेमाल करती थी। जैसे कि हड़प्पा सभ्यता ब्रोंज का इस्तेमाल करती थी। ब्रोंज कैसे बनता है? कॉपर के अंदर अगर 12% अगर आप टिन डाल देंगे तो ब्रोंज बन जाएगा। वहीं पर बिल्कुल हड़प्पा सभ्यता के साथ साथ ऐसी सभ्यताएं चल रही थी जो कि किसका इस्तेमाल करती थी, कॉपर का। और इन सभ्यताओं के नाम आपको मिलेंगे, जैसे महाराष्ट्र में जोरवे ट्रेडिशन आपको मिलेगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कायथा कल्चर मालवा के रीजन में, ठीक है, मालवा मध्य प्रदेश के आसपास Kayatha culture, Ahar culture, Ganeshwar Jodhpur culture, ये सब क्या है, ये कॉपर आधारित कल्चर्स हैं। पेपर में आपसे टर्म बनाकर पूछ सकता है कि आहार, गिलुंद या कायथा, इन टर्म्स का मतलब क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है, ये कॉपर का इस्तेमाल करने वाली सिविलाइजेशन है जो हड़प्पा सभ्यता के साथ साथ एग्जिस्ट कर रही थी, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के साथ साथ एग्जिस्ट कर रही थी। तो आहार, गिलुंद, जोरवे, कायथा, ये क्या है, कॉपर का इस्तेमाल करने वाले कल्चर्स, ठीक है। इस तरह से पूछ सकता है। और जब हम बुक में पढ़ते हैं, जब सब्जेक्ट को पढ़ते हैं, फ्लो फ्लो में पढ़ते हैं, history पढ़ रहे हैं, फ्लो फ्लो में जब पढ़ते हैं तो हमें सब समझ आता है, लेकिन जब अलग से ही टर्म पेपर में पूछ लेता है तो फिर हमारा दिमाग चकरा जाता है, क्योंकि पेपर में काफ़ी 2 घंटे में हमें चीज़ें करनी होती है, प्रेशर भी होता है और बाकी सब्जेक्ट्स भी हमें करने होते हैं, तो यहाँ पर टर्म बेस्ड चीज़ें बड़ी स्किप हो जाती है। तो याद रखेंगे आहर, गिलुंद और जोरवे क्या है, कॉपर आधारित कल्चर, मैप पर भी हमने देखा। उसके अलावा एक टर्म यहाँ पे है बॉस्ट्रेफिडोन। ये बॉस्ट्रेफिडोन का मतलब क्या है? दरअसल हड़प्पा सभ्यता की स्क्रिप्ट जो है हम उसको डिकोड नहीं कर पाए हैं, हम पढ़ नहीं पाए हैं कि हड़प्पा सभ्यता की स्क्रिप्ट कैसी होती है, लेकिन उसके बारे में हम दो चीज़ें ज़रूर जानते हैं। एक, हड़प्पा सभ्यता की जो स्क्रिप्ट है वो पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट है। पिक्टोग्राफिक यानी कि एक पिक्चर का मतलब एक अल्फाबेट होता है। इसको लोगोसिलेबिक स्क्रिप्ट भी कहा जाता है। जैसे कि मछली बनी है, बिल्ली बनी है, तो एक एक चित्र का मतलब एक अल्फाबेट होता है, तो पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट है। दूसरा, हड़प्पा की जो स्क्रिप्ट है वो बाई डायरेक्शनल है। बाई डायरेक्शनल, बाई डायरेक्शनल का मतलब जैसे कि हम हिंदी लिखते हैं, तो जब आप हिंदी लिखते हैं तो आप कैसे लिखते हैं, आप लेफ्ट टू राइट एक लाइन लिखते हैं, सेकेंड लाइन जब लिखनी होती है तो भी लेफ्ट टू राइट, थर्ड भी लेफ्ट टू राइट। इंग्लिश भी ऐसे लिखते हैं। जब आप उर्दू लिखते हैं, अरबिक, पर्शियन, इस तरह की लैंग्वेज लिखते हैं, तब आप राइट टू लेफ्ट जाते हैं, राइट टू लेफ्ट जाते हैं। यहाँ पर इस तरह से हड़प्पा सभ्यता की जो स्क्रिप्ट है इसमें आप एक बार ऐसे जाएंगे, अगली लाइन में आप ऐसे चलेंगे, उससे अगली लाइन में आप ऐसे चलेंगे, बाई डायरेक्शनल, दोनों ही डायरेक्शन में ये स्क्रिप्ट लिखती है। और जो ऐसी स्क्रिप्ट होती है दोनों डायरेक्शन में जो लिखती है, इसको कहते हैं बॉस्ट्रेफिडोन। तो बॉस्ट्रेफिडोन क्या है? हड़प्पा सभ्यता की जो स्क्रिप्ट है उसको लिखने के तरीकों को यहाँ पे कहते हैं बाउस्ट्रोफिडो। जो स्क्रिप्ट बाई डायरेक्शनल होती है उसे बाउस्ट्रोफिडो कहते हैं। उसके अलावा मेलुहा शब्द आपको मिलेगा। दरअसल ये शब्द हड़प्पा सभ्यता के लिए इस्तेमाल किया जाता था मेसोपोटामिया सभ्यता के द्वारा। तो मेसोपोटामिया सभ्यता हड़प्पा सभ्यता को मेलुहा कहती थी, तो इंपॉर्टेंट टर्म आपको यहाँ मिलती है। उसके अलावा दिलमुन एंड मकान, ये दो टर्म्स इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछ लेगा। Dilmun and Makan with reference to ancient India which of refers to which of the following, ठीक है। With reference to ancient India Dilmun and Makan, the terms Dilmun and Makan refers to which of the following, इस तरह से पूछ सकता है। तो आपको पता होना चाहिए कि मेसोपोटामिया की सभ्यता और भारत की हड़प्पा सभ्यता में जब व्यापार होता था, ट्रेड, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड होता था, तब बीच में इंटरमीडिएट ट्रेडिंग स्टेशंस आपको मिलते हैं दिलमुन और मकान, ठीक है। दिलमुन जो है आज के बहरीन, आपको जो पर्शियन गल्फ में मिलता है, लगभग उस रीजन के आसपास आपको दिलमुन मिलेगा। और मकान जो है ओमान का जो कोस्ट है उसे मकान कहा जाता था। तो यहाँ पर दिलमुन और मकान क्या है, ये इंटरमीडिएट ट्रेडिंग स्टेशंस हैं। भाई जैसे आपसे यहाँ पर पूछ लिया, यहाँ पर आपसे पूछ लिया पुराने ज़माने के, एंशिएंट ज़माने के साउथ इंडिया के बंदरगाह आपसे पूछ लिए, उसी तरह से आपसे यहाँ पर कल को दिलमुन और मकान पर भी पूछ सकता है। उसके अलावा एक और शब्द यहाँ मिलता है सिंडॉन। सिंडॉन का मतलब क्या होता है? दरअसल ग्रीक लोग कॉटन को, यानी कि कपास को, कॉटन को कहते थे सिंडॉन। क्यों? क्योंकि हड़प्पा सभ्यता जो है वो उन सबसे पहली सभ्यताओं में से एक है जिसने कॉटन को उगाना, कॉटन के कपड़े बनाना शुरू करा। और हड़प्पा सभ्यता से भी पहले अगर देखें, नियोलिथिक कल्चर भारत में आपको दिखेगा। यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता है, बिल्कुल यहाँ बलोचिस्तान के रीजन में, पाकिस्तान के, यहाँ पर आपको नियोलिथिक कल्चर मिलेगा मेहरगढ़ में। तो नियोलिथिक साइट्स पर भी हमें सबूत मिलते हैं कॉटन के, कपास के इस्तेमाल होने के, कॉटन के उगाने के। तो नियोलिथिक ज़माने से ही, यानी कि हड़प्पा सभ्यता से पहले ही भारत में कॉटन इस्तेमाल होना शुरू हो चुका था। और ऐसे में यहाँ पर जब हड़प्पा सभ्यता में कॉटन इस्तेमाल हो रहा था, ग्रीक लोगों ने कॉटन को देखा, तो क्योंकि सिंधु नदी के किनारे हड़प्पा सभ्यता थी, तो सिंधु नदी से सिंडन उन्होंने कॉटन को कहना शुरू कर दिया। तो सिंडन जो है वो कॉटन को कहा जाता है। याद रखेंगे, पेपर में आपसे पूछ सकता है कि भाई सिंडन का मतलब क्या है, तो यहाँ पर कई बार कंफ्यूजन ये हो सकती है कि हड़प्पा सभ्यता को ही सिंडन कहा जाता था फॉरेनर्स के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर सिंडन कॉटन को कहा जाता था। एक और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है जो कि आपको एनसीईआरटी में मिलेगी, और ये आपको 11th 12th की एनसीईआरटी में नहीं मिलेगी, ये आपको छठी क्लास की एनसीईआरटी में मिलेगी, ठीक है। तो इस तरह से बुक में छोटे छोटे बॉक्सेस में जो टर्म्स होती हैं, यूपीएससी जब उनमें से क्वेश्चन पूछ लेता है तो ज़्यादातर बच्चों का और सबका, ज़्यादातर हमारा सबका फोकस जो होता है वो 11th 12th की एनसीईआरटीज पर होता है या फिर जो रेफरेंस बुक्स होती हैं उन पर होता है। छठी सातवीं आठवीं की जो एनसीईआरटीज हैं उनमें कई बार जो बॉक्सेस वगैरह होते हैं उनमें कई इंपॉर्टेंट टर्म्स दी हुई होती हैं। ऐसे ही एक टर्म आपको मिलेगी फायंस। ये जो फायंस शब्द है इसका मतलब है ये एक खास प्रकार का मटीरियल है जो सिंधु घाटी सभ्यता के ज़माने में इस्तेमाल होता था। ये कैसे बनाया जाता था ये मटीरियल, इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है कि फायंस का पहली बात मतलब क्या है। पेपर में एक सिंपल क्वेश्चन बना सकता है, the term faience refers to which of the following. तो एक मटीरियल है जो सिंधु घाटी सभ्यता के ज़माने में इस्तेमाल होता था, और ये कैसे बनता था ये मटीरियल? दरअसल इसको आर्टिफिशियली बनाया जाता था, ये नेचुरल मटीरियल नहीं है। कैसे बनाया जाता था? यहाँ पर रेत के अंदर, ठीक है, रेत के अंदर यहाँ पर गोंद मिला दी जाती थी, रेत में गोंद मिला दी जाती थी, और जब रेत गोंद से मिलने के बाद हार्ड बन जाती थी, सख्त हो जाती थी, तो यहाँ पर उसको चमकाया जाता था, उसको घिसा जाता था और इसको एक ग्लासी सरफेस बना दिया जाता था, एक चमकदार सरफेस बना दिया जाता था घिस घिस के, और फिर इसका इस्तेमाल किया जाता था। इसके अंदर कलर्स भी मिक्स किए जाते थे और इसका इस्तेमाल किया जाता था जैसे बीड्स बनाने में, मोती बनाने में, चूड़ियाँ बनाने में, खिलौने बनाने में, इस तरह की चीज़ें, इयररिंग्स, कान के जो बुंदे हैं, ये सब बनाने में इस्तेमाल किया जाता था। तो याद रखेंगे फायंस क्या है, एक प्रकार का मटीरियल है, हड़प्पा सभ्यता में इस्तेमाल होता था। क्योंकि पेपर में आपसे पूछ लेगा हड़प्पा सभ्यता कौन कौन से मेटल, कौन कौन से मटीरियल्स का इस्तेमाल करती थी, कौन कौन से मटीरियल्स को जानती थी। गोल्ड, सिल्वर, ब्रोंज, कॉपर, ये तो सबको पता है। फायंस ऑप्शन में दे देगा तो कई बार कंफ्यूजन हो सकती है। तो फायंस मटीरियल भी सिंधु घाटी सभ्यता जानती थी। उसके अलावा जब हम सिंधु घाटी सभ्यता से आगे चलते हैं, ठीक है दोस्त, ये सीरीज कंप्लीट होगी, ठीक है, ये सीरीज कंप्लीट होगी, इसके अंदर काफ़ी सारी वीडियोस आने वाली हैं जो कि एग्जाम ओरिएंटेड है, जैसे कि term based question, ancient history की इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज, उसके अलावा ऑथर्स, राइटर्स, उनको देखेंगे, आर्ट एंड कल्चर की चीज़ों को करेंगे, ठीक है, टेम्पल आर्किटेक्चर, स्तूप आर्किटेक्चर, ये सारी चीज़ें यहाँ पर इन एक एक वीडियो में एग्जाम स्पेसिफिक तरीके से हम करते जाएंगे, ठीक है। चलिए, और ये क्लास दोस्तों आपको 6 बजे होती हुई नजर आएगी। कब? TTS में, यानी कि ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को, हफ्ते में 3 दिन history की एक क्लास होगी जिसमें टॉपिक स्पेसिफिक चीज़ों को हम कवर करेंगे।
अगर यहाँ पर देखें, अगला शब्द है सप्त सिंधु। सप्त सिंधु क्या है? ये एक रीजन है। कौन सा रीजन है? जहां पर कभी हड़प्पा सभ्यता के लोग रहा करते थे, जहां पर कभी हड़प्पा सभ्यता के लोग रहा करते थे, वहीं पर इन्वेजन होता है और आर्यंस लोग आकर रहने लगते हैं। आर्यंस लोग जब आकर रहने लगते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के आसपास के रीजन में, तो सिंधु नदी और उसके सहायक नदियों के यानी कि उसकी ट्रिब्यूटरी के क्षेत्र में रहने लगते हैं। सबसे पहले कौन? ऋग्वैदिक लोग। और वो इस रीजन को कहते हैं, इस रीजन को कहते हैं सप्त सिंधु रीजन। लेटर वैदिक जमाने के जो लोग हैं वो थोड़ा अपने आप को और आगे एक्सपेंड करते हैं और वो रहते हैं गंगा यमुना दोआब क्षेत्र के अंदर। तो अगर आप वैदिक एरा पढ़ेंगे, वैदिक एरा का टाइम पीरियड आपको 1500 बीसी से 600 बीसी तक दिखता है और इसको दो हिस्सों में बांटा जाता है, ऋग्वैदिक काल और लेटर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल 1500 से 1000 बीसी तक चलता है, लेटर वैदिक काल 1000 बीसी से 600 बीसी तक चलता है। तो ऋग्वैदिक काल के अंदर जो आर्यंस लोग थे वो रहते थे सप्त सिंधु रीजन के अंदर, सिंधु और उसके सहायक नदियों के क्षेत्र में। लेटर वैदिक काल के लोग यहाँ से थोड़ा और एक्सपेंड कर गए थे और गंगा यमुना दोआब क्षेत्र तक आकर रहने लगे थे। उसके अलावा आगे बढ़ते हैं, स्क्रिप्चर्स की, वेदों की इंपॉर्टेंट बातें हम बुक में पढ़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। तो जो बिल्कुल प्रॉपर अगर हम एक एक चीज़ें उठा के पढ़ने लगे कि वेद, वेदों में चार वेद हैं, उनके वेदांग, ठीक है, ये सारी चीज़ें अगर पढ़ने लगे, अरण्यक, उपनिषद, तो ये सारी चीज़ें फिर क्या होंगी, तो प्रॉपर history की क्लास चालू हो जाएगी। हमें यहाँ पे इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज पढ़नी है जो अक्सर हम मिस कर देते हैं। यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको देखने को मिलेगी। दरअसल आपको पता है भारत में पुराण भी लिखे गए एक समय पे आकर। पुराण के अंदर आपको सब्जेक्ट्स मिलेंगे, ठीक है। पुराण किन टॉपिक्स पे, किन सब्जेक्ट्स पर लिखा गया है, तो उसके टॉपिक्स जो है वो है सर्ग, प्रतिसर्ग, मनवंतराज, वंश और वंशानुचरित। अब यहाँ पर ये मैंने इस तरह इन टर्म्स को इसलिए यहाँ पर लिखा है, पुराण तो सब जानते हैं, लेकिन पेपर में आपसे पूछ लेगा कि कहेगा सर्ग एंड प्रतिसर्ग are the topics, are the subjects under which of the following literature, या फिर which of the following literature deals with the subject of sarga and pratisarga. बस दो शब्द दे देगा, पूरा सब कुछ नहीं देगा, चार पांच टॉपिक, सिर्फ दो शब्द उठा के दे देगा। हो सकता है कह दे मनवंतराज एंड वंश, इनमें से कौन सा लिटरेचर है मनवंतरा और वंश से डील करता है, और फिर आपको दे देगा पुराण है, वेद है, वेदांग है, अरण्यक है, उपनिषद है, इस तरह से लिख देगा। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि पुराण जो है वो पांच टॉपिक से डील करते हैं।
सर्ग डील करता है कि ये दुनिया कैसे बनी, क्रिएशन ऑफ वर्ल्ड से। प्रतिसर्ग जो है वो रिक्रिएशन की बात करता है, डिस्ट्रक्शन के बाद दोबारा रिक्रिएशन। मनवंतरास जो है ये डिफरेंट पीरियड्स ऑफ मनुज की बात करते हैं, यानी कि समय की जो गणनाएं हैं वो आपको यहाँ पर मिलेंगी, क्योंकि मनु जो है वो भारत के अंदर जब आप समय का कैटेगराइजेशन पढ़ते हैं तो युग, काल, मनु ये सब आपको मिलेंगे कि जब समय की गणना करते हैं तो कैटेगराइजेशन समय का मिलता है, ठीक है। वंश यानी कि ऋषियों की वंशावली इसमें पढ़ते हैं, ऋषियों की जीनियोलॉजी पढ़ते हैं, ठीक है, कि किस ऋषि के बाद कौन से ऋषि आए, ठीक है, उनके पूर्वज कौन है, उनके डिसेंडेंट्स कौन है, ये सब पढ़ते हैं। वंशानुचरित जो है, वंशानुचरित में राजा महाराजाओं की जीनियोलॉजी, उनके डिसेंडेंट्स, उनकी जीनियोलॉजी को यहाँ पर पढ़ते हैं। तो ठीक है, याद रखेंगे सर्ग, प्रतिसर्ग, मनवंतरा, वंश और वंशानुचरित, ठीक है, ये टॉपिक्स हैं किसके, पुराणों की। अगला यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो टर्म बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं जिन चीजों पर, वो आपको देखने को मिलेंगे। पुरानी जो सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियां हैं, ट्रिब्यूटरीज, उनके पुराने नाम आपसे पूछ सकता है, उनको मैच करने के लिए बोल सकता है, तो आपको पता होना चाहिए। झेलम नदी का पुराना नाम आपको मिलेगा वटिस्ता, बियास का मिलेगा विपासा, चेनाब का मिलेगा पस्किनी, रावी का मिलेगा पुरुषमी, ठीक है, और सतलुज का मिलेगा सुतुद्री। घग्गर हाकड़ा जो आज रिवर है, लगभग मौसमी रिवर है, हरियाणा और राजस्थान में बहती है। पुराने जमाने में इसको सरस्वती रिवर कहा जाता था। सरस्वती रिवर का जिक्र वेदों में मिलता है। अब आपको सरस्वती रिवर जो है वो खो चुकी है, ठीक है, सरस्वती रिवर खो चुकी है। बताया जाता है सरस्वती रिवर पुराने जमाने में सरस्वती रिवर यहाँ सतलुज से चलती थी, ठीक है, सतलुज से चलकर आती थी और राजस्थान से होते हुए अरब सागर में गिरती थी। लेकिन अब ये नदी मौसमी हो चुकी है, ठीक है, आधी नदी यहाँ पर खो चुकी है, उसका पैलियो चैनल यानी कि पुराना जो उसका रास्ता है जमीन के नीचे वो मिलता है, ठीक है। और घग्गर हाकड़ा यहाँ पर राजस्थान के और हरियाणा के बीच में बहती है, घग्गर हाकड़ा रिवर, जो कि एक मौसमी नदी है। तो बताया जाता है घग्गर हाकड़ा रिवर जो है ये पुरानी जो सरस्वती नदी बहती थी उसका ही पार्ट है, और अब ये थोड़े से एरिया में मौसमी नदी आपको देखने को मिलती है। और पुराने समय में बताया जाता है सरस्वती नदी ऐसे बहा करती थी। तो पेपर में पूछ लेगा, क्योंकि यूपीएससी आजकल मैच करने वाले क्वेश्चन पूछ रहा है, जैसे कि पूछ लेगा कि यहाँ पर से कितने पेयर सही तरीके से मैच हैं, ओनली 2 पेयर सही तरीके से मैच है, ओनली 3 पेयर सही तरीके से मैच है, या ऑल सही तरीके से मैच है। तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए झेलम, वतिस्ता, ब्यास, विपासा, अस्किनी, चिनाब और रावी, पुरुषमी, ठीक है। तो पुरुषमी नदी के किनारे दश राजन युद्ध भी फेमस है। दश राजन युद्ध, ऋग्वेद के जमाने में 10 राजाओं का युद्ध हुआ था, वो पुरुषमी नदी के तट पर हुआ था, ये भी याद रखेंगे। उसके अलावा यहाँ पर वैदिक जमाने की, ऋग्वैदिक जमाने की इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज आपको यहाँ पर दिखती है। जैसे पूछ सकता है इनमें से किस टर्म का क्या मतलब है। जैसे कि गोधुली का मतलब क्या है? गोधुली का मतलब है सुबह का समय। सुबह का जो समय होता है वहां पर टाइम का जो मेजरमेंट है उसे बोलते हैं गोधुली, यानी कि सुबह का समय। गवयुति क्या है? Measurement of distance. अब यहां पर आपको गोधुली, गवयुति, गोघना, गोपा, गोपाल, ये शब्द मिलते हैं ऋग्वैदिक जमाने में। हर किसी नाम के आगे गो क्यों लगा हुआ है? ऋग्वैदिक जमाने में दरअसल ऋग्वैदिक जो लोग थे ट्राइबल लोग थे, पास्टोरलिस्ट यानी कि मवेशी पालक लोग थे। ये अपना जीवन जानवरों के ऊपर आधारित रहकर बिताते थे, खेती करते थे, लेकिन खेती लिमिटेड करते थे। तो पेपर में कई बार आपसे क्वेश्चन बना सकता है, ऋग्वैदिक जमाने के लोग खेती से परिचित नहीं थे, they were unknown of the agriculture. तो वो एग्रीकल्चर को जानते थे लेकिन एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट नहीं थे। तो ये चीज आप याद रखेंगे, ऋग्वैदिक जमाने के लोग एग्रीकल्चर को जानते थे लेकिन उस पर डिपेंडेंट नहीं थे, ठीक है। तो यहां पर इस चीज को याद रखेंगे। अब क्योंकि एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट नहीं थे तो किस चीज पर डिपेंडेंट थे? तो दरअसल वो जानवरों से मिलने वाले प्रोडक्ट, खास तौर पर गाय से मिलने वाले प्रोडक्ट जो थे उन पर निर्भर रहते थे। तो ऐसे में जो गाय है वो एक वेल्थ के रूप में देखी जाती थी ऋग्वैदिक जमाने में। तो गाय से जुड़े जो, इसलिए आपको कई सारे शब्द गाय से जुड़े हुए दिखेंगे, जैसे गोत्र, ठीक है, ये भी सब गाय से निकले हैं शब्द, ठीक है। उसके अलावा दुहित्री का मतलब डॉटर, ठीक है। उसके अलावा गोत्र यानी कि किनशिप जो आज जानते हैं आज भी। विष का मतलब होता था क्लैन, यानी कि ट्राइबल जो लोगों का आपको एक ग्रुप मिलेगा उसे क्लैन कहा, विष कहा जाता था। गण आपको लीनिएज, ठीक है, ग्राम विलेज, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी ऋग्वैदिक जमाने की। उर्वरा यानी कि फर्टाइल लैंड, ठीक है। धन्य यानी कि सीरियल जो अनाज है उसको धन्य कहा जाता था। घृत यानी कि बटर, और सोम यानी कि जो नशे की ड्रिंक, नशीली कोई ड्रिंक जो होगी उसको सोम कहा जाता था। और घोघना का मतलब होता था ऐसा मेहमान जिसको जानवर की बलि देकर उसको खाना खिलाया जाता था, ठीक है, the one who is fed on the cattle. इसके अलावा ऋग्वैदिक जमाने की और इंपॉर्टेंट टर्म जो आपको मिलेगी वो है कृष्ण अयास या श्याम अयास, ठीक है, कृष्ण अयास या फिर श्याम अयास। दरअसल ऋग्वैदिक जमाने में लोग अयास का मतलब होता था मेटल, और ऋग्वैदिक लोग भी किस मेटल से परिचित थे? या तो कॉपर को जानते थे, ठीक है, या फिर ब्रोंज को जानते थे।
लेकिन आयरन की जब खोज हुई लेटर वैदिक जमाने में 1000 बीसी में, 1000 बीसी में आयरन की खोज होती है और फिर आयरन को लेटर वैदिक जमाने में जाना जाता है कृष्ण अयास के नाम से और श्याम अयास के नाम से। तो याद रखेंगे वेदों में लोहे का जो मेंशन है लेटर वैदिक जमाने में 1000 बीसी के बाद मिलेगा, ऋग्वेद में नहीं मिलेगा, बाकी के तीन वेद में आपको मिल सकता है। तो यहाँ पर कृष्ण अयास और श्याम अयास कहा गया था। निक्ष, ठीक है, निष्क आपको देखने को मिलता है। ये एक तरह से करेंसी नहीं है लेकिन एक यूनिट आपको देखने को मिलेगा जिसमें चीज़ों को एक्सचेंज किया जा सकता था। एक यूनिट, मेजरमेंट ऑफ यूनिट आपको मिलती है। करेंसी की प्रॉपर करेंसी नहीं है लेकिन आपको निक्ष जो है वैदिक ज़माने में, ठीक है, कोई सामान चेंज करने के लिए यूनिट ऑफ कन्वीनियंट यूनिट आपको मिलेगी जिसकी कुछ वैल्यू होती है। सिक्कों का प्रचलन वैदिक ज़माने में नहीं था, ये भी चीज़ याद रखेंगे। संग्रहित्री कहा जाता था, जो कि टैक्स कलेक्ट करने वाला ऑफिसर था उसको संग्रहित्री कहा जाता था, इस शब्द को भी याद रखेंगे। और कई प्रकार के टैक्स आपको दिखेंगे, खासतौर पर कब की बात है ये, यह है लेटर वैदिक जमाने की, यानी कि 1000 बीसी से 600 बीसी के जमाने में, 1000 बीसी से 600 बीसी के जमाने में आपको देखने को मिलता है कई प्रकार के टैक्स आ जाते हैं, वसूले जाते हैं, जैसे कि बलि, शुल्क और भाग। ठीक है, बलि, शुल्क और भाग। जैसे शुल्क मतलब कोई फी लग रही है, व्यापार हो रहा है, वहां पर अगर टैक्स देना है तो वहां पर शुल्क कहा जाएगा। उसके अलावा बलि मतलब जो आप टैक्स दे रहे हैं, साम्राज्य को टैक्स दे रहे हैं, वो बलि कहा जाएगा। उसके अलावा भाग कहा जाता था, राजा का जो हिस्सा होता था आपकी फसल में उसे भाग कहा जाता था। इसके अलावा गोल्ड स्मिथ यानी कि जो सोने का काम करते थे, सुनार का जो काम करते थे, उन्हें हिरण्यकार कहा जाता था। ठीक है, सोने का काम करने वाले लोगों को आर्टिस्ट, जो आर्टिजन्स होते थे, इन जो कारीगर होते थे, इनको गोल्ड स्मिथ को, सुनार को हिरण्यकार कहा जाता था। याद रखेंगे, पेपर में पूछ सकता है। ठीक है, याद रखेंगे, पेपर में पूछ सकता है कि भाई हिरण्यकार का मतलब क्या था। हिरण्यकार, तो हिरण्यकार का मतलब कंफ्यूज कर देगा, कहेगा हिरण्यगर्भ जो यज्ञ किया जाता था, एक यज्ञ भी होता था लेटर वैदिक जमाने में। लेटर वैदिक जमाने में तीन तरह के यज्ञ होते थे। यज्ञ कौन कौन से? एक होते थे अश्वमेध, एक होता था वाजपेय, एक होता था राजसूय, ठीक है, और एक होता था हिरण्यगर्भ।
ठीक है, ये आपको बाद के समय में ज्यादा पॉपुलर होता हुआ दिखेगा, ठीक है, लेटर वैदिक के बाद के समय में। हिरण्यगर्भ, अब यहाँ पर हिरण्यकार कंफ्यूज करने के लिए आपसे दे सकता है कि जो प्रीस्ट हिरण्यगर्भ यज्ञ करवाता था, सेक्रीफाइस करवाता था, उसको कहते थे हिरण्यकार, ठीक है, तो आपको कंफ्यूज कर सकता है, याद रखेंगे हिरण्यकार गोल्ड स्मिथ को कहा जाता था। उसके अलावा ट्रेड में जो लोग इन्वॉल्व हुआ करते थे उनको पाणी कहा जाता था लेटर वैदिक जमाने में। पाणी अब आपसे पूछ लेगा पेपर के अंदर, the term Pani refers to which of the following in the later Vedic period. तो लेटर वैदिक पीरियड में पाणी का मतलब क्या होता था? वो लोग जो कि ट्रेड में, जो कि व्यापार में इन्वॉल्व हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे एक एक छोटी छोटी शब्द पर क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, एक एक छोटी छोटी शब्द पर क्वेश्चन बन जाता है, तो इसलिए यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उनको करते हुए चलेंगे। उसके अलावा अलग अलग प्रकार के क्राफ्ट जो है लेटर वैदिक जमाने में उनको यहाँ पर डिस्कस किया गया है। जैसे कि अब तो हमने देखा हिरण्यकार, उसके अलावा बुनकर जो लोग होते थे, जो बुनाई का काम करते थे, उनको व्याय कहा जाता था। पॉटर्स को कुलाल कहा जाता था, जो कि मटके वगैरह बनाते थे। उसके अलावा कारपेंटर को, लकड़ी का काम करने वाले को तस्थ कहा जाता था। ब्लैक स्मिथ को, लोहार को करमारा कहा जाता था, और हिरण्यकारा गोल्ड स्मिथ को कहा जाता था, ठीक है। और रथकारा जो कि रथ बनाता था, चैरियट मेकर को, ठीक है। तो इस तरह से पूछ सकता है कि डायरेक्ट ये नहीं पूछेगा कि भाई कुलाल पॉटर को कहते थे, इसको क्या कहते थे। हाँ, ऐसे जरूर पूछ सकता है, कहेगा व्याय, कुलाल एंड तस्थ, the terms Vyaya, Kulal, Tasth in the later Vedic period या फिर in the ancient India refers to which of the following. These are some form of dance, these are some form of rituals, या फिर किसी तरह का युद्ध की नीति है, या फिर ये प्रोफेशन है, व्यापार करने के तरीके हैं, या फिर टाइप ऑफ प्रोफेशन है। तो इस तरह से आपसे पूछ सकता है, ठीक है। या फिर किसी प्रकार के टैक्स हैं, किसी प्रकार का खास प्रकार के टैक्स हैं, तो ये भी पूछ सकता है। तो इसलिए शब्दों को याद रखेंगे और एक ब्रॉड पिक्चर अपने दिमाग में रखेंगे कि क्वेश्चन कैसा बना सकता है। एक स्पेसिफिक क्वेश्चन भी बना सकता है कि आपसे डायरेक्ट पूछ ले कि कुलाल का मतलब क्या होता है, तस्थ का मतलब क्या होता है और व्यय का मतलब क्या होता है। ये स्पेसिफिक तरीके से क्वेश्चन पूछना हो गया। इसके अलावा ब्रॉड तरीके से पूछ सकता है आखिर ये जो टर्म्स हैं इनका मतलब क्या है। तो एटलीस्ट इतनी ब्रॉड पिक्चर अपने दिमाग में रखिए कि क्वेश्चन अगर आसान तरीके से बना के दे तो अगर आपने पढ़ा है तो आप उसका आंसर कर पाए, ठीक है। चलिए, उसके अलावा कहता है कुसीडिन। कुसीडिन का मतलब क्या होता है? कहता है लेटर वैदिक जमाने में मनी लेंडिंग और एक कुछ प्रकार की बैंकिंग सिस्टम का यहाँ पर देखने को मिलेगा, पैसे का लेन देन यहाँ पर चल रहा है, मनी लेंडिंग टाइप की चीज दिखेगी। और ये सतपथ ब्राह्मणा जो है, ब्राह्मण्स क्या होते हैं? ब्राह्मण्स वेदों की रिचुअलिस्टिक एक्सप्लेनेशन को ब्राह्मण्स कहा जाता है। सतपथ ब्राह्मण के अंदर जिक्र मिलता है कुसीदिन का। अब एक चीज याद रखेंगे, कुसीदिन क्या होता है पूछ लेगा पेपर में, खासतौर पर टर्म बना के।
उसके अलावा आपसे ये भी कह सकता है कि भाई स्टेटमेंट बना के पूछ सकता है कि किसी भी प्रकार का मनी लेंडिंग या फिर any form of banking was not practised during the later Vedic time. तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर कुछ दिन जो है ये मनी लेंडिंग टाइप की चीज़ को दिखाता है। उसके अलावा नियोग क्या है? नियोग एक प्रकार का विवाह है जिसमें अगर किसी महिला के पति की, हस्बैंड की मृत्यु हो जाती है तो जो छोटा भाई होता है वो फिर उस महिला से शादी कर लेता है। तो यहाँ पर नियोग जो है ये एक प्रकार का विवाह है, ठीक है। तो पूछ लेगा इस तरह से कि भाई ये क्या है, नियोग क्या है, टाइप ऑफ मैरिज है, टाइप ऑफ टैक्स है, टाइप ऑफ युद्ध करने का तरीका है, यज्ञ करने का तरीका है, हवन करने का, इस तरह से पूछ सकता है। उसके अलावा इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको मिलती हैं, जो टर्म्स पता है, सभा, समिति, विधाता, गण, ये आपको असेंबलीज मिलेंगी, ठीक है, असेंबलीज मिलेंगी वैदिक जमाने की। तो वैदिक जमाने की असेंबलीज आपको मिलेंगी, खासतौर पर अर्ली वैदिक, ऋग्वैदिक जमाने की असेंबलीज हैं। सभा जो होती थी ये काउंसिल ऑफ एल्डर्स हुआ करती थी और इनके जो आदेश होते थे उसको डिनाई नहीं किया जा सकता था, उसका पालन करना ही होता था। इसलिए जो काउंसिल ऑफ एल्डर्स थी सभा, इसको नारिस्त भी कहते थे। तो सभा, विधातागण बार बार नहीं पूछेगा, थोड़ा एक लेवल ऊपर जाके भी पूछ सकता है कि भाई नारिस्त का मतलब क्या है। तो नरिस्त का मतलब जो है सभा के लिए इस्तेमाल होता था ये शब्द ऋग्वैदिक जमाने में, क्योंकि इसका मतलब है कि इनके आदेशों की अवमानना नहीं हो सकती है। उसके अलावा समिति जो थी ये एक प्रकार की जनरल असेंबली हुआ करती थी और इसमें समाज के क्लैन के, यानी कि पूरा जो ग्रुप होता था ट्राइब्स का, सभी लोग पार्टिसिपेट कर सकते थे, जबकि यहाँ पर सभा में सिर्फ एल्डर लोग डिसीजन लेने के लिए पार्टिसिपेट करते थे। और समिति का जो मेन काम होता था वो राजन का इलेक्शन। अब आप ये कहेंगे कि राजन का इलेक्शन मतलब, दरअसल ऋग्वैदिक जमाने में सोसाइटी ट्राइबल हुआ करती थी और ट्राइबल सोसाइटी के अंदर जो एक पोजीशन होती थी वो होती थी राजन की पोजीशन। ये राजन का मतलब एक साम्राज्य का राजा है ऐसा नहीं है, ट्राइबल लोगों में से ही एक व्यक्ति को चुना जाता था। तो आप देख सकते हैं कितने डेमोक्रेटिक तरीके से ट्राइबल कम्युनिटीज यहाँ पर फंक्शन करती थी। ऋग्वैदिक जमाने में राजन चुना जाता था। इस राजन का काम होता था कि अपनी ट्राइब को, अपनी जन को, ट्राइब को प्रोटेक्ट करना है। जैसे अगर आपने RRR movie देखी होगी, RRR movie देखी होगी, उसमें आपने देखा होगा जो जूनियर NTR है वो भी एक क्या है, अपनी ट्राइब के सरदार हैं और उनका काम क्या है, अपनी ट्राइब को प्रोटेक्ट करना। इसलिए वो उस लड़की, छोटी बच्ची की तलाश में शहर तक चले जाते हैं और इतना जोखिम उठाते हैं। दरअसल ऐसे ही पहले होता था, राजन जो है वो आम लोगों में से ही कोई एक व्यक्ति होता था।
उसका कोई ऐसा नहीं होता था कि उसके पीछे बहुत शान शौकत चल रही है, हाथी घोड़े चल रहे हैं, आम लोगों से कटके रहता है, अलग महल में रहता है, ऐसा नहीं होता था। आम लोगों के बीच का ही कोई व्यक्ति होता था, आम लोगों के बीच में ही रहता था, लेकिन उसको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्स्ट्रा मिली हुई थी जो कि ट्राइब को प्रोटेक्ट करना उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हुआ करती थी, ठीक है। तो ट्राइब को प्रोटेक्ट करना और आम लोगों में से ही एक होता था, ठीक है। इसलिए राजन को इलेक्ट कौन करता था? समिति, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर विधाता जो थी ये एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन बॉडी थी, और यहाँ पर गण यहाँ पर होती थी एक असेंबली जो कि यहाँ पर, जिसके बारे में ज़्यादा जानकारी इतनी अवेलेबल नहीं है। तो कुल मिला के सभा समिति विधाता गण, इसके बारे में, सभा के बारे में एक इंपॉर्टेंट शब्द याद रखेंगे, नारिस्त। इसके आगे जब चलते हैं, ठीक है, ऋग्वैदिक और लेटर वैदिक समय के आगे आप जब चलते हैं तो आपको यहाँ पर समय एक मिलता है 600 बीसी से 300 बीसी का समय। इस समय आपको भारत के अंदर 16 बड़े महाजनपद मिलते हैं, 16 बड़े महाजनपद मिलते हैं, और ये महाजनपद आपस में ही इनका युद्ध चलता रहता था। काफी पावरफुल इनमें से एक महाजनपद था मगध महाजनपद, एक और पावरफुल महाजनपद था दूसरा था अवंती, और यहाँ पर अवंती और मगध में युद्ध भी चलता रहता था। मगध में कई पावरफुल शासक आए, जैसे कि हरियंका डायनेस्टी के शासक आपको मिलेंगे, ठीक है, बिंबिसार मिलेंगे, अजातशत्रु मिलेंगे, उदयन मिलेंगे। उसके बाद शिशुनाग साम्राज्य आता है मगध में, उसके बाद नंद साम्राज्य और फिर मौर्यन साम्राज्य। तो इस पीरियड में जो साम्राज्य आए उनके बारे में यहाँ पर जानकारी आपको देखने को मिलेगी। तो कहता है इस जमाने में 16 जो महाजनपद थे भारत में, ये सभी महाजनपद ऐसा नहीं था कि मोनार्की हैं, मोनार्की सभी नहीं थे, यानी कि एक शासक का ही राज हो ऐसे साम्राज्य सारे नहीं थे। कुछ साम्राज्य आपको यहाँ पर कैसे मिलेंगे जो कि गण और संघ हुआ करते थे, गण संघ। तो इस समय भारत में दो तरह के साम्राज्य मिलेंगे, एक जिसमें राजा ही सर्वे सर्वा है, राजा ही सब कुछ है, राजा सुप्रीम है, मोनार्की आपको मिलेगी। दूसरे आपको साम्राज्य मिलेंगे जो जिनको कहा गया गण संघ, और गण संघ वो शासन साम्राज्य हुआ करते थे जिनको हम रिपब्लिक्स कहते हैं, जिनको आज के शब्दों में हम रिपब्लिक्स कहते हैं। अब ये रिपब्लिक्स अगर इनकी बात करें तो ये एक्चुअल में वो रिपब्लिक नहीं थे जो हम समझते हैं कि हम जैसे अपने भारत के जो राष्ट्रपति हैं उनको चुनते हैं। जब एक साम्राज्य के हेड को लोग चुने, लोगों के द्वारा चुना जाए, साम्राज्य के मुखिया को लोगों के द्वारा चुना जाए तो उसे कहते हैं रिपब्लिक। अब यहाँ पर ये एक्चुअल रिपब्लिक नहीं थे, हाँ, लेकिन एक राजा का साम्राज्य नहीं होता था, कई सारे राजा मिलकर शासन चलाते थे, ठीक है। जैसे मान लीजिए वृज्जी एक महाजनपद है, तो यहाँ पर एक राजा नहीं होगा, यहाँ पर एक बड़ी सभा होगी, असेंबली होगी, जिसमें बहुत सारे जन, बहुत सारे ट्राइब्स के राजा आकर बैठते होंगे, बहुत सारे अपनी अपनी ट्राइब के जो राजन थे वो आके बैठते थे और फिर डिसीजन लेते थे। तो कुल मिला के इसे हम कह सकते हैं ये एक प्रकार की ओलिगार्की होती थी, ओलिगार्की। तो एक प्रकार का एक ही राजा का साम्राज्य नहीं मिलेगा, कई सारे राजा मिलकर डिसीजन लेते थे और गण संघ आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ये गण संघ आपको मिलते हैं 16 महाजनपद के जमाने में। उसके अलावा दो शब्द यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, बोल देगा which of the, बोलेगा महाशिला कंटका एंड रथ मूसला। महाशिला कंटका एंड रथ मूसला, ये जो टर्म्स हैं इसका मतलब क्या है? बोल देगा हथियार है, ठीक है। उसके अलावा बोल देगा एग्रीकल्चरल टूल्स हैं, ठीक है। इस तरह की चीजें आपको यहाँ पर पूछे जा सकती है। या फिर किस राजा, कौन से राजा ऐसे हथियार इस्तेमाल करते थे। तो आपने अगर बाहुबली मूवी देखी होगी, बाहुबली मूवी में आपने देखा होगा कि बाहुबली को जो हथियार दिए जाते हैं, बाहुबली को हथियार जो दिए जाते हैं उसमें आपको एक हथियार ऐसा मिलेगा जो कि इस तरह का आपको प्लेटफॉर्म मिलेगा जो कि पत्थर को दूर तक फेंकता है, जिसे कैटापुल्ट भी कहते हैं, ठीक है, कैटापुल्ट। ये पत्थर को दूर तक फेंकता है, ये मिला था। और दूसरा आपने एक हथियार देखा होगा जो कि आपको भल्लाल देव के पास रथ मिलेगा। भल्लाल देव का रथ आपको इस तरह से दिखेगा कि यहाँ पर घोड़े भाग रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर घोड़े भाग रहे हैं और यहाँ पर भल्लाल देव है। घोड़े से और आगे एक और यहाँ पर पहिया निकला हुआ है और ये चक्र घूमता रहता है, ठीक है, और मास किलिंग करता है, जहां पर जाता है भीड़ में मास किलिंग करता है। इस तरह का रथ आपको देखने को मिलेगा। हथियार इस्तेमाल वाकई में होता था और कौन करता था? अजात शत्रु। अजात शत्रु कौन है? अजात शत्रु मगध साम्राज्य के जो पहली डायनेस्टी है, हरियंका डायनेस्टी, ठीक है, हरियंका डायनेस्टी के दूसरे शासक हैं, यानी कि बिंबिसार के बेटे हैं अजात शत्रु, मगध साम्राज्य की हरियंका डायनेस्टी के शासक। अजात शत्रु के पास ये हथियार होते थे, याद रखेंगे कीवर्ड को। उग्रसेना और सर्वशत्र अंतका, ये टाइटल्स हैं। कीवर्ड फिर से आ गए, ये टाइटल्स हैं किसके? तो ये टाइटल्स हैं महापद्मनंद के। और महापद्मनंद कौन है? मगध साम्राज्य की जो तीसरी डायनेस्टी थी उसके एक महान शासक हैं महापद्मनंद। इनको उग्र सेना इसलिए कहा जाता है, इनकी सेना बड़ी विशाल हुआ करती थी, बहुत पावरफुल इनकी सेना थी। उसके अलावा सर्वशत्र अंतका इनको कहते हैं क्योंकि इन्होंने अपने आसपास के सभी शासकों पर कब्जा कर लिया था, सबको इन्होंने डोमिनेट कर लिया था, ठीक है। चलिए, उसके अलावा उपोस्था, इस कीवर्ड को याद रखेंगे। उपोस्था पाली भाषा में किसको कहा गया है? अजात शत्रु को। तो अजात शत्रु को उपोस्था भी कहा गया है। पेपर में पूछ लेगा उपोस्था किसको कहा गया है, ठीक है, तो पाली लिटरेचर में अजात शत्रु को उपोस्था कहा गया है, याद रखेंगे।
नंदोपक्रमण, ठीक है, नंदोपक्रमण ये क्या है? नंदोपक्रमण एक तरह की लैंड मेजरिंग स्टैंडर्ड है, यानी कि जमीन को नापने का एक यूनिट है, एक स्टैंडर्ड है, जो कि किसने इंट्रोड्यूस करा था? धनानंद ने। मगध साम्राज्य के जो तीसरा साम्राज्य था मगध में, नंद साम्राज्य, उसके दूसरे शासक थे धनानंद, और धनानंद ने नंदोपक्रमण जो कि लैंड मेजरिंग स्टैंडर्ड है इसको इंट्रोड्यूस किया था। सेठी शब्द का मतलब क्या है? सेठी का मतलब क्या है? कहता है जो हाई लेवल के बिजनेसमैन हुआ करते थे, ठीक है, और मनी लेंडिंग का काम करते थे, बिजनेसमैन हुआ करते थे, इनको सेठीज कहा जाता था, ठीक है। वेसाज, वेसाज का मतलब क्या था? पूछ लेगा टर्म वेसा का मतलब क्या है, तो वेसाज का मतलब है ऐसे एरियाज, ऐसे लोकेलिटीज, ऐसे एरियाज जहां पर व्यापारी और कारीगर, आर्टिजन्स एंड मर्चेंट्स एक साथ रहते थे, ठीक है भाई। जाहिर सी बात है पहले जो भी काम होता था ग्रुप्स में करते थे लोग, कोई अगर लोहे का कर रहा है, कोई तेल निकालने का कर रहा है, कोई लकड़ी का कर रहा है, तो एक अकेला आदमी नहीं करता था, बहुत सारे लोग मिलकर उसको काम को करते थे। और कई जगहों पर ऐसे जब अलग अलग कारीगर काम करते थे तो वो बाजार बन जाता था, धीरे धीरे वहाँ पर शहर डेवलप होने लगता था, व्यापारी लोग आते थे, ठीक है, तो वहाँ पर ट्रेड होने लग जाता था। तो ऐसी मर्चेंट स्ट्रीट्स को कहा जाता था वेसाज। यहाँ पर आपको व्यापारी और कारीगर एक साथ आपको देखने को मिलते हैं, तो वेसाज इस शब्द को याद रखेंगे। छोटे छोटे शब्द पे, एक एक शब्द पे क्वेश्चन बन जाता है तो पेपर में हिट नहीं करता है। 2 घंटे के प्रेशर में आपसे पूछ लेगा वेसाज का मतलब क्या है, बस कोई खास प्रकार का टैक्स है, मर्चेंट स्ट्रीट है, या फिर आपसे कहेगा कि भाई उपाधि है राजा की, इस तरह से आपसे पूछ सकता है। तो याद रखेंगे वेसाज का मतलब है मर्चेंट स्ट्रीट। उसके अलावा छोटी सी और कुछ टर्म्स हैं, जैसे कि ताम्रलिप्ति, बंगाल के अंदर जो पोर्ट हुआ करता था एंशिएंट जमाने में, जिसके थ्रू नॉर्थ इंडिया सा व्यापार हुआ करता था। अगर आप भारत का नक्शा देखेंगे एंशिएंट जमाने में, तो यहाँ पर बंगाल का जो पोर्ट था इससे व्यापार होता था कहाँ पर? साउथ ईस्ट एशिया से, यानी कि इंडोनेशिया, मलेशिया, म्यांमार और आगे व्यापार होता था, और यहाँ से फिर ये व्यापार होकर चाइना तक जाता था। तो ये बंदरगाह बहुत इंपॉर्टेंट था। उसके अलावा कई बंदरगाह यहाँ पर भी थे। गुजरात में आपको भरूच मिलेगा, ठीक है, सोपारा आपको महाराष्ट्र में मिलेगा, और यहाँ के बंदरगाह तो आपने देखा पेपर में पूछे आपसे। अब यहाँ पर अगर बात करें ताम्रलिप्ति जो था ये बंगाल के अंदर पोर्ट सिटी आपको मिलेगी। सुवर्ण भूमि जो है साउथ ईस्ट एशिया के रीजन को सुवर्ण भूमि कहते थे। अब इसके ऊपर कई बार विवाद रहता है कि भाई जो सुवर्ण भूमि है ये थाईलैंड को कहते थे या फिर इंडोनेशिया को कहते थे। तो ये एकदम क्लियर कट डिफाइंड नहीं है कि थाईलैंड और इंडोनेशिया आज ये नेशन स्टेट बने हैं। आज के पर्सपेक्टिव से हम थाईलैंड और इंडोनेशिया देखते हैं, पहले के ज़माने में साम्राज्य बने होते थे और साम्राज्य आज के जो देश हैं उसमें एक देश में हो सकता है दो साम्राज्यों का कब्जा हो। तो यहाँ पर साउथ ईस्ट एशिया का जो एक रीजन है, मलेशिया के आसपास का, ठीक है, और थाईलैंड के आसपास का, उसे सुवर्ण भूमि कहा जाता था, क्योंकि व्यापार अच्छा होता था, मसाले और नेचुरल रिसोर्सेज काफ़ी मिलते थे। उसके अलावा दो इंपॉर्टेंट कीवर्ड आपको मिलते हैं जो कि जनरली हम स्किप कर देते हैं जब हम बुद्धिज्म को पढ़ते हैं, ठीक है। तो बुद्धिज्म जब हम पढ़ते हैं, जैनिज्म पढ़ते हैं, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हमें मिलते हैं। तो जो कीवर्ड्स हम बुद्धिज्म को पढ़ते वक्त पढ़ते ही हैं उसको मैं यहाँ पर डिस्कस नहीं करूँगा, मैं उसको डिस्कस करूँगा जो हम जनरली छोड़ देते हैं, जिन पर हम फोकस नहीं करते हैं। तो यहाँ पर अलार कलामा और उद्दका रामपुत्ता, ये कौन लोग हैं पूछ लेगा। अलार कलामा एंड उद्दा रामपुत्ता का, these two personalities related to which of the following in ancient India, these two personalities related to which of the following? ये बुद्ध के, गौतम बुद्ध के टीचर हैं, ठीक है। गौतम बुद्ध जब उन्होंने ज्ञान की प्राप्ति करी फाइनली, गौतम सिद्धार्थ और बुद्ध बने, उससे पहले उन्होंने कई बार साधनाएं की तो उनको नहीं ज्ञान की प्राप्ति हुई। टीचर से ट्रेनिंग ली, ठीक है, कई टीचर्स, ऐसा नहीं है कि अकेले शुरुआत कर दी थी, पहले कई टीचर्स से उन्होंने ट्रेनिंग भी ली। उसके बाद फाइनली जब वो सब कुछ उन्होंने देख लिया तब बोध गया में उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई और अकेले पेड़ के नीचे बैठ गए। तो ये गौतम बुद्ध के टीचर हैं। उसके अलावा यहाँ पर कह देगा दो सेक्ट आपसे पूछ लेगा, ये स्थावीरवादिन या फिर सिंगल पूछ लेगा, बोल देगा स्थविरवादिन का मतलब क्या है, ये कौन से, ये जैनिज्म का सेक्ट है, ये बुद्धिज्म का सेक्ट है, या फिर ये कोई प्रैक्टिस है जैनिज्म के अंदर या बुद्धिज्म के अंदर। तो याद रखेंगे स्थविरवादिन ये आपको देखने को मिलता है, ये एक सेक्ट है बुद्धिज्म के अंदर। दरअसल अगर आप बुद्धिज्म को देखेंगे तो बुद्धिज्म के अंदर समय समय के अंदर, समय समय पर बुद्धिज्म में समय के साथ जैसे जैसे प्रैक्टिसेस बदली, विचारधाराएं बदली, तो बुद्धिज्म के अंदर अलग अलग सेक्ट बने, अलग अलग संप्रदाय बने, अलग अलग धाराएं बुद्धिज्म के अंदर देखने को मिलती है। तो यहाँ पर अगर बुद्धिज्म को अगर आप देखेंगे तो बुद्धिज्म के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल जो होती है, सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल, यहाँ पर बुद्धिज्म दो संप्रदायों में आपको बंटता हुआ दिखेगा। एक है स्थवीर वादिन और एक संप्रदाय है महासंघिका। महासंघिका एक वीडियो सेपरेट बनेगी जिसके अंदर पूरा बुद्धिज्म डिटेल में करेंगे, पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ बुद्धिज्म पे होगा और वो बहुत डिटेल्ड वीडियो होगी। उसके अंदर आपको प्री मेंस हर लेवल पर बुद्धिज्म समझ आ जाएगा, बुद्धिज्म के प्रिंसिपल, बुद्धिज्म की टीचिंग्स, हर चीज़ हम उसको डिटेल में करेंगे।
तो बुद्धिज्म सबसे पहले दो हिस्सों में टूटेगा। ये स्थविरवादीन जो है ये कहते हैं हम ओरिजिनल टीचिंग्स पर चलते हैं, यानी कि गौतम बुद्ध की जो ओरिजिनल टीचिंग्स है उस पर स्थविरवादीन चलते हुए दिखेंगे। बुद्धिज्म की ओरिजिनल टीचिंग क्या है? बुद्धिज्म की ओरिजिनल टीचिंग है कि गौतम बुद्ध कोई भगवान नहीं है, क्योंकि गौतम बुद्ध ने खुद भगवान का कोई जिक्र अपने ज्ञान में, अपनी फिलॉसफी में, अपनी टीचिंग में नहीं किया है। अपने उपदेशों में गौतम बुद्ध भगवान की बात नहीं करते हैं। तो गौतम बुद्ध को बुद्धिज्म में जो ओरिजिनल प्रैक्टिस है भगवान नहीं माना जाता है। गौतम बुद्ध को एक महापुरुष माना जाता है जिन्होंने ज्ञान की प्राप्ति करी, निर्वाण की प्राप्ति करी और एनलाइटनमेंट लिया, अपना जीवन बदला। लेकिन दूसरा जो बाद में धीरे धीरे चल के जैसे जैसे चीजें आगे बढ़ी, गौतम बुद्ध को लोग भगवान की तरह पूजने लगे। तो अब यहाँ पर बुद्धिज्म के अंदर आपको दो चीजें दिखेंगी। एक वो लोग जो गौतम बुद्ध को भगवान नहीं मानते, यानी पुरानी विचारधारा पर चल रहे हैं, ओरिजिनल टीचिंग पे। दूसरे वो लोग जो समय के साथ कुछ प्रैक्टिसेस बदली, गौतम बुद्ध को सिर्फ भगवान ही नहीं माना बल्कि गौतम बुद्ध की मूर्ति बनाकर पूजा भी करनी शुरू की। तो गौतम बुद्ध की मूर्ति पूजा भी शुरू हुई। ऐसे लोग जिन्होंने बदलावों को एक्सेप्ट करा वो आपको देखने को मिलेंगे लिबरल प्रैक्टिसेस की तरफ। तो जिन्होंने ओरिजिनल टीचिंग पर चले वो थे स्थविरवादी, और जिन्होंने आगे चल के समय के साथ विचार अपने बदले और नई प्रैक्टिस के साथ बुद्धिज्म को फॉलो करा वो कहे गए महासंगिका। तो ये कौन है? ये लिबरल लोग हैं। स्थविरवादिन से आगे निकल कर आता है थेरावाड़ा बुद्धिज्म। थेरावाड़ा बुद्धिज्म यानी कि ओरिजिनल टीचिंग वाला बुद्धिज्म है। इससे और आगे चलेंगे तो राजा कनिष्क के जमाने में यहां से निकलता है हीनयान बुद्धिज्म। तो हीनयान बुद्धिज्म जो है वो ओरिजिनल टीचिंग पर चलने वाले की लाइन में है, और इधर से महासंघिका से निकलता है महायान बुद्धिज्म। और महायान बुद्धिज्म गौतम बुद्ध की मूर्ति पूजा यहाँ पर फाइनली शुरू हो जाती है। महायान से और आगे चलेंगे, इसका और लिबरल फॉर्म जो है वो है वज्रयान। वज्रयान जो है उसके अंदर बुद्धिज्म में तांत्रिक विद्याएं भी आ जाती हैं, तांत्रिसिज्म भी आ जाता है। और भारत का जो ईस्टर्न पार्ट है, बंगाल वगैरह, यहाँ पर तांत्रिक बुद्धिज्म फॉलो होता है। और इतना ही नहीं, तिब्बत में जो बुद्धिज्म है वो बंगाल के जो ईस्टर्न पार्ट है वहीं से बुद्धिज्म गया है। तो बुद्धिज्म भारत के ईस्टर्न पार्ट से तिब्बत में गया और ईस्टर्न पार्ट में तांत्रिक बुद्धिज्म था, इसलिए आप देखेंगे तिब्बत में जो बुद्धिज्म प्रैक्टिस होता है वो भी तांत्रिक बुद्धिज्म है। और तांत्रिक बुद्धिज्म में गुरु का बड़ा महत्व होता है। जो ओरिजिनल टीचिंग्स हैं, जो ओरिजिनल टीचिंग है बुद्धिज्म की, यहाँ पर ये ओरिजिनल टीचिंग में कहता है आपो दीप भव, यानी कि आपको किसी और की जरूरत नहीं है, ज्ञान की प्राप्ति करनी है तो खुद होगा, सेल्फ, खुद से ज्ञान प्राप्त होगा। तो निर्वाण यहाँ पे खुद प्राप्त करना है। महायान बुद्धिज्म कहता है कि कोई तीसरा व्यक्ति आपको निर्वाण की प्राप्ति करा सकता है, बोधिसत्व।
लेकिन इसके पास खुद बहुत ज्ञान होना चाहिए, ये खुद बुद्ध बनने के मार्ग में होना चाहिए। वज्रयान कहता है कि आपको निर्वाण प्राप्त करनी है तो यहाँ पर आपको एक गुरु की जरूरत पड़ेगी, गुरु। और तिब्बत में इसी गुरु को लामा कहा जाता है, इसलिए आपको दलाई लामा दिखते हैं। इसलिए लामा जो पद्धति है, लामा जो पद्धति आपको तिब्बत में दिखेगी, क्यों? क्योंकि तिब्बत में है वज्रयान बुद्धिज्म जो भारत के ईस्टर्न पार्ट से गया, और वहां पर आपको देखने को मिलेंगे गुरु का बड़ा महत्व होता है वज्रयान में। अगर निर्वाण की प्राप्ति करनी है तो ऐसे में लामा की पोजीशन आपको इंपॉर्टेंट दिखेगी, ठीक है। तो ये स्थविरवादिन और महासंघिका जो है ये आपको बुद्धिज्म में दो संप्रदाय मिलेंगे। उसके अलावा बुद्धिज्म में महायान आपको देखने को मिलता है, जो हमने ऑलरेडी बात कर ली है। महायान बुद्धिज्म में भी दो इंपॉर्टेंट टर्म्स आपको मिलती है। एक मिलेगी योगकारा, ठीक है, जिसको विज्ञानवादिन भी कहते हैं, या फिर एक मिलेगी माध्यमिका जिसको शून्यवाद भी कहते हैं। योगकारा का मतलब है यहाँ पर आइडियलिस्ट स्कूल है ये, ठीक है, ये आइडियलिस्टिक बातों को यहाँ पर करता है। वहीं पर माध्यमिका जो स्कूल है, जो कि जिसके फाउंडर कौन थे, नागार्जुन। नागार्जुन ने माध्यमिका स्कूल की स्थापना करी, इसको शून्यवाद भी कहते हैं। ये मिडिल पाथ की बात करता है, ये midway between idealism and realism की बात करता है। नागार्जुन ने यहाँ पर क्या दिया, माध्यमिका स्कूल। उसके अलावा योगकारा ये आपको देखने को मिलेगा, किसने दिया, आसंग एंड वासुबंधु ने, ठीक है। तो ये टर्म्स आपसे पूछ सकता है कि योगकारा, माध्यमिका, ठीक है, शून्यवाद, विज्ञानवादिन, ठीक है, विज्ञानवादिन बोल देगा, विज्ञानवादिन टर्म जो है सिर्फ एक सिंगल शब्द, विज्ञानवादिन, ये जैनिज्म में है या बुद्धिज्म में है या फिर आजीविका सेक्ट में है या फिर चारवाक में है, कहीं पे भी पूछ सकता है। उसके अलावा जैनिज्म की इंपॉर्टेंट टर्म्स यहां पर देख लेते हैं। अरिहंत या फिर जीन, जिसने कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति कर ली, जिसने अपनी इंद्रियों को जीत लिया, उसे कहा गया जीन, जीतेंद्रिया। जीन कहा गया जिसने इंद्रियों को जीत लिया। अब उसके अंदर कोई ईगो, कोई जेलेसी, कोई ग्रीड, कोई प्राइड कुछ नहीं है, ठीक है। उनको अरिहंत भी कहा जाता है, केवलिंस भी कहा जाता है, यानी कि केवल्य ज्ञान की प्राप्ति कर ली है। बुद्धिज्म के अंदर अल्टीमेट गोल है निर्वाण की प्राप्ति। निर्वाण की प्राप्ति का मतलब होता है इच्छाओं का त्याग। हिंदुइज्म के अंदर अल्टीमेट गोल है मोक्ष की प्राप्ति। मोक्ष की प्राप्ति का मतलब होता है जन्म और मरण के जो चक्र है इससे छुटकारा। वहीं पर जैनिज्म के अंदर अल्टीमेट गोल होता है कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति। कैवल्य ज्ञान यानी इनफाइनाइट नॉलेज की प्राप्ति।
और उसी तरह से जो लोग इनफाइनाइट नॉलेज, कैवल्य ज्ञान को प्राप्त कर लेते हैं, उन्हें सिद्धास भी कहा जाता है। तो सिद्धास कहें, केवलिन्स कहें, अरिहंत कहें, तीर्थंकर कहें, इन सब का मतलब आपको जैनिज्म में एक ही देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट जो टर्म है वो याद रखेंगे, गणधर। गणधर का मतलब क्या होता है? गणधर का मतलब होता है प्राइमरी डिसाइपल्स ऑफ तीर्थंकर। मतलब जो भी तीर्थंकर है, जैसे भगवान महावीर हैं, तो भगवान महावीर के बिल्कुल इमीडिएट जो डिसाइपल्स होंगे, बिल्कुल खास जो उनकी उनसे डायरेक्ट बातचीत होती होगी, उनको कहा जाता है गणधर। ठीक है, तो गणधर, इसका गणधर का मतलब ये नहीं है कि कोई गुरु शिष्य परंपरा के तहत कोई भी गणधर बन जाएगा जैनिज्म में, जी नहीं। गणधर का मतलब है जो कि बिल्कुल इमीडिएट डिसाइपल है किसी तीर्थंकर का, चाहे लॉर्ड ऋषभदेव हो, नेमीनाथ हो, ठीक है, और पार्श्वनाथ हो, या फिर महावीर, भगवान महावीर, उनके जो बिल्कुल इमीडिएट शिष्य होंगे, जो कि इनके बिल्कुल डायरेक्ट टच में है, वो गणधर कहे जाएंगे। ठीक है, सल्ले खाना या फिर संथारा, सल्ले खाना या संथारा जैनिज्म में एक टर्मिनोलॉजी मिलेगी जो कि एक तरह की प्रैक्टिस है जिसमें जो जैन साधु होते हैं वो अपने आप को भूखा रखते हैं। कब तक भूखा रखते हैं? जब तक वो प्राण ना त्याग दें। तो अपनी, इसे कहा जाता है कि अपनी मर्जी से प्राण वो त्याग देते हैं। ठीक है, और ये जो प्रैक्टिस है सल्ले खाना या संथारा, बताया जाता है चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य जो थे फाउंडर ऑफ मौर्यन डायनेस्टी, इन्होंने अपने जीवन में आखिरी दिनों में अपने आप को जैन साधु के रूप में इन्होंने कर्नाटका में अपना समय बिताया और वहां पर उन्होंने सल्ले खाना भी प्रैक्टिस किया। ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट टर्म्स। उसके अलावा कुछ टीचिंग जो है उससे रिलेटेड चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि अनेकांतवाद की फिलॉसफी कहाँ मिलेगी? जैनिज्म में मिलेगी। जैनिज्म में अनेकांतवाद की फिलॉसफी जो ये कहता है भाई किसी भी, आप कोई भी बात सुने, कोई भी ज्ञान सुने, हर चीज़ की एक से ज़्यादा डायमेंशन होती है, नॉन वन साइडेडनेस, मैनीफोल्डनेस, हर चीज़ के एक से ज़्यादा आयाम होते हैं, एक से ज़्यादा उसके पहलू होते हैं। ठीक है, जैसे कि अगर बात करें, ठीक है, जैसे कि अगर हम बात करें कि हर चीज़ का, जैसे बोलते हैं साइंस है, ठीक है, साइंस जो है हम बोलते हैं कि तरक्की का निशानी है, या फिर डेवलपमेंट जो है वो तरक्की की निशानी है। आप इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, डैम बना रहे हैं, ये तरक्की की निशानी है। लेकिन इसकी दूसरी साइड ये भी है कि इससे एनवायरनमेंट डैमेज होता है, अपने ही देश में रहने वाले कई लोग विस्थापित हो जाते हैं और फिर उनके अधिकारों का हनन होता है, तो ये उसकी दूसरा पहलू है। तो हर चीज़ की एक से ज़्यादा डायमेंशंस होती हैं। ठीक है, उसके अलावा कहता है स्यायवाद, रिलेटिविटी ऑफ नॉलेज। ठीक है, हर चीज़ जो है क्या है, कोई भी चीज़ एब्सोल्युटली ट्रू नहीं है। ठीक है, कोई भी चीज़ एब्सोल्युटली ट्रू यहाँ पर नहीं है। ठीक है, यानी कि यहाँ पर अगर हम बात कहें, अगर मैं आपसे ये बात कहूँ कि एक ऐसी दुनिया भी है जहाँ पर जहां पर एक जगह से गायब होकर दूसरी जगह प्रेजेंट हुआ जाता है। तो आप मानेंगे नहीं, आप इस चीज़ को मानेंगे नहीं कि पार्टिकल, जहां पर मैं कहूं कि पार्टिकल अगर यहां से गायब होगा तो यहां पर प्रेजेंट हो जाएगा, आप मानेंगे नहीं। लेकिन क्वांटम मैकेनिक्स की दुनिया ऐसी ही है, जो क्वांटम वर्ल्ड है वो ऐसा ही है, ठीक है। इसीलिए कभी भी अगर बात करें हर चीज़ में मे बी, अगर बोला जाए कि कोई नॉलेज, अगर बोले आज से 500 साल पहले अगर ये कहा जाता कि इंसान हवा में उड़ेगा एक दिन, इंसान हवा में उड़ सकता है, इसकी क्या पॉसिबिलिटी है, हो सकता है 99% लोग उस समय कह दें कि इंसान हवा में कभी नहीं उड़ सकता, ठीक है, क्योंकि इंसान के पंख तो लगे नहीं है और ऐसी मशीन बनाना, कोई भारी भरकम चीज़ बनाना, उसे उड़ाओगे कैसे, बहुत सारी चीज़ें। तो उस समय 500 साल पहले लोग कहते थे पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन वो एब्सोल्यूट ट्रुथ नहीं है। टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट जैसे हुई, आज हम देखते हैं कि यहाँ पर इंसान हवा में उड़ता है, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर न्यायवाद फिलोसफी मिलती है जो कि बात करता है पार्शियल स्टैंड पॉइंट्स की, यानी कि यहाँ पर भी कोई भी जो व्यू पॉइंट है अपने आप में पूरा सत्य नहीं है। अगर आप यहाँ पर देखें, पूछ सकता है कि अनेकांतवाद का मतलब क्या है, न्यायवाद या स्यायवाद, पूछ लेगा न्यायवाद की फिलॉसफी या अनेकांतवाद की जो फिलॉसफी है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। इस तरह से याद रखिएगा, पूछ लेंगे। उसके अलावा इंपॉर्टेंट टर्म है छोटी छोटी, कहता है सेंड्रोकॉटस। सेंड्रोकॉटस क्या है? चंद्रगुप्त का नाम आपको देखने को मिलेगा। ग्रीक लोग चंद्रगुप्त को सेंड्रोकॉटस कहते थे। अमित्र घाट, ये किसका नाम मिलेगा? अमित्र घाट दरअसल ग्रीक सोर्सेज में, ग्रीक रिकॉर्ड में अमित्र घाट कहा गया है बिंदुसार को। कौन है बिंदुसार? चंद्रगुप्त मौर्य के बेटे बिंदुसार आपको मिलेंगे, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य के बेटे थे बिंदुसार, बिंदुसार के बेटे थे सम्राट अशोक, ठीक है। चलिए, उसके अलावा भब्रू बैराट इंस्क्रिप्शन, ठीक है, ये याद रखेंगे। ये मैंने इसलिए डाला है यहाँ पर क्योंकि ये इंपॉर्टेंट कीवर्ड के रूप में भी हम इसको मिस कर देते हैं बहुत बार। हम राजा अशोका के बहुत सारे इंस्क्रिप्शन पढ़ते हैं, लेकिन भब्रू बैराट इंस्क्रिप्शन यहाँ पर आपको जिक्र नहीं मिलता है। तो ये राजा अशोका से जुड़ा हुआ है, ओरिजिनली राजस्थान में आपको मिलेगा, ठीक है, और अब आपको कैलकाटा के अंदर म्यूजियम में भी ये आपको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर भब्रू बैराट इंस्क्रिप्शन ओरिजिनली राजस्थान में आपको पाया जाता है। उसके अलावा यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जो है मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन से पूछ लेता है। मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन से इंपॉर्टेंट टर्म्स पूछ लेता है, जैसे कि तीर्थास का मतलब क्या था मौर्यंस के जमाने में, पूछ लेगा in the times of Mauryas what do you mean by tirthas. तो तीर्थास में पूछ लेगा कोई धर्मगुरु होते थे, रिलीजियस लीडर होते थे, इस तरह से पूछ लेगा। ये क्या होते थे? हाईएस्ट कैटेगरी ऑफ ऑफिशियल्स, साम्राज्य में जो सबसे ऊपर की रैंक के जो अधिकारी होते थे उनको तीर्थास कहा जाता था, ठीक है। उसके अलावा अध्यक्ष कौन होते थे? ये नेक्स्ट टू तीर्थास, सबसे उच्च अधिकारियों के जो बिल्कुल नेक्स्ट जो अधिकारी होते थे वो अध्यक्षाज होते थे, ठीक है।
और अध्यक्षा जो होते थे इनके पास सेक्रेटेरिएट्स होते थे, कई डिपार्टमेंट्स होते थे। तो आप कह सकते हैं उस जमाने के ये जॉइंट सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी हुआ करते थे। उसके अलावा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्रदेशिकाज, प्रदेशिकाज डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन देखा करते थे। यहाँ पर रज्जुकाज जो कि land measurement and boundary fixing करते थे, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और समहर्ता जो कि यहाँ पर रेवेन्यू कलेक्शन देखा करते थे। तो यहाँ पर और अक्ष पाटाल अध्यक्ष किसको कहा जाता था? अकाउंट जनरल को, जो कि ऑडिट वगैरह का काम करते थे। तो ये आप एक बार सब पे नजर मार लीजिए। रेड वाले जो हैं, जिनको रेड कलर से हाईलाइट किया गया है, इसको थोड़ा अच्छे से पढ़ेंगे, बाकी सब पर आपकी नजर होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं, जैसे सन्निधाता, सन्निधाता जो कि ट्रेजरी, जो कि खजाना है, उसको देखरेख करेगा, चीफ ट्रेजरर है। तो समहर्ता कलेक्ट करने वाला, और कलेक्ट होने के बाद उसकी देखरेख करने वाला कौन है? सन्निधाता। और व्यवहारिका कहा जाता था चीफ जज को। तो जो चीफ जज, मुख्य जज होते थे, मुख्य न्यायाधीश, उनको व्यवहारिका कहा जाता था। उसके अलावा मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन में जब राजा अशोका ने धम्म अपना लिया था, धम्म की नीति अपना ली थी, यानी कि धम्म की नीति मतलब अब राजा अशोका ने कहा कि हम किसी से युद्ध करके लड़कर, क्योंकि युद्ध में जान माल का बहुत नुकसान होता है, बहुत निर्दोष लोग मारे जाते हैं, जानवर मारे जाते हैं, इंसान मारे जाते हैं, हम इस पॉलिसी को छोड़ते हैं, धम्म की पॉलिसी, धम्म की नीति अपनाएंगे। और धम्म की नीति जो है वो यहाँ पर बात करती है नॉन वायलेंस की, टॉलरेंस की, म्यूचुअल रिस्पेक्ट की, ये सारी बातें, ठीक है। तो यहाँ पर धम्म महामंत्रा जो थे ये भी अपॉइंट किए गए। और धम्म में सिर्फ यही बातें नहीं आती, इसके अलावा धम्म में ये भी राजा अशोका अपने प्रजा को, अपने साम्राज्य के लोगों को धम्म का ज्ञान देते थे कि दूसरों के प्रति आदर रखो, माँ बाप की सेवा करो, दूसरे धर्मों का, सभी धर्मों का पालन करो, ठीक है, जानवरों की बलि मत दो, जानवरों को मारना नहीं है, नॉन वायलेंस यहाँ पर। और ये जो पॉलिसी है धम्म की पॉलिसी राजा अशोका की, इसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए ऑफिसर्स नियुक्त किए गए जिनको धम्म महामंत्रास कहा गया। उसके अलावा वुमेन वेलफेयर के लिए आपको इतिहास का महामंत्रास दिखेंगे, ये वो ऑफिसर थे जो वुमेन वेलफेयर देखा करते थे। उसके इसको स्त्री अध्यक्ष भी कहते हैं। खैर ये अगर आपको ना पता चले तो पेपर में इस तरह से बना के दे देगा इतिहास का महामंत्रास, तो ये टर्म जो है ये याद रखेंगे, इससे तो पता चल ही जाएगा। तो इतिहास का महामंत्रास वुमेन वेलफेयर के लिए हुआ करते थे। उसके अलावा प्रदेशिका लॉ एंड ऑर्डर, रज्जुका रेवेन्यू एंड जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन की पावर होती थी, ठीक है। और यहाँ पर पुलिसंस और पतिवेदिकास, ये क्या होते थे? स्पाइज और रॉयल रिपोर्टर्स, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। एक तो मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन, ऊपर से डिस्टिंक्ट टर्म्स है। पुलिसन और पति वेदिकास कौन होते थे? स्पाइज और इंटेलिजेंस रॉयल रिपोर्टर्स हुआ करते थे। पुलिसन और पति वेदिकास इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, याद रखेंगे, जरूर अलग से याद रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके अलावा यहाँ पर कहता है मौर्यन जो एम्पायर था उसको पूरे एम्पायर को 4 प्रोविंसेस यानी कि 4 बड़े राज्यों में डिवाइड किया गया था। जैसे कि पहला राज्य मिलेगा जिसको उत्तर पाथ कहा जाता था, इसकी कैपिटल क्या थी? तक्षशिला, पता होना चाहिए। दक्षिण पाथ की कैपिटल सुवर्णगिरी आंध्र प्रदेश में हुआ करती थी। अवंती पाथ की कैपिटल आपको उज्जैन दिखेगी, और अवंती एक महाजनपद भी हुआ करता था एक ज़माने में जब उसकी कैपिटल उज्जैन हुआ करती थी, नॉर्दर्न कैपिटल। साउथ की कैपिटल आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि अवंती महाजनपद की सदर्न कैपिटल क्या हुआ करती थी। और यहाँ पर चौथा है प्रत्ययपाद, इसकी कैपिटल जो थी उड़ीसा के टोसाली में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर जो याद रखने की जो चीज़ है, पेपर में टर्म्स आपको दे सकता है उत्तर पाथ, दक्षिण पाथ, अवंती पाथ, ठीक है, लेकिन प्रचयपाद देखने में एक ऐसा टर्म लग रही है जो कि थोड़ी इनसे थोड़ी अलग मिलती जुलती नहीं लग रही। यहाँ पे पाथ और पथ आपको देखने को मिलता है। प्रचयपद जो है पेपर में पूछ लेगा, Prachyapada during Mauryan times refers to which of the following. तो प्रचयपदा एक राज्य मौर्यन टाइम्स में हुआ करता था, मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन में, ठीक है। उसके अलावा डिस्ट्रिक्ट्स को अहराज कहा जाता था, अहराज या अहार्स, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट्स को अहराज कहा जाता था, ये याद रखेंगे। हर प्रोविंस को डिवाइड किया गया था डिस्ट्रिक्ट्स में, यानी कि अहराज में। पूछ लेता है पेपर में कि मौर्यन ज़माने में अहराज का मतलब क्या था या प्रत्ययपाद का मतलब क्या है, पूछ लेगा। इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, याद रखेंगे। ये आपको ऐसा लग रहा होगा अभी पढ़ते वक्त कि बड़ी सिंपल है, क्या इसमें याद रखना है, लेकिन जब पेपर से 2 दिन पहले आप इन शब्दों को देखेंगे तब आपको थोड़ा सेटिस्फैक्शन मिलेगा कि हाँ एटलीस्ट इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स आप करके जा रहे हैं जो पेपर में पूछे जा सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर संग्रहना, ये क्या है, 10 गांव के विलेजेस को संग्रहना कहा जाता था, ठीक है, तो इस कीवर्ड को भी याद रखेंगे। उसके अलावा यहाँ पर कहता है कि मेगस्थनीज जो कि ग्रीक एम्बेसडर थे भारत के अंदर, इन्होंने किताब लिखी थी इंडिका, भारत के अंदर आए थे चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। इन्होंने बताया यहाँ पर कि किस तरह से यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन किया जाता है, किस तरह से यहाँ पर शहर का एडमिनिस्ट्रेशन किया जाता है। तो इन्होंने बताया कि एक म्युनिसिपल काउंसिल हुआ करती थी जिसको एस्टिनोमोई कहा गया। तो पेपर में पूछ लेगा एस्टिनोमोई का मतलब क्या है, तो ये क्या है, म्युनिसिपल काउंसिल का जिक्र किया है एस्टिनोमोई के रूप में, किसने, मेगस्थनीज ने। और बताया गया है कि एस्टिनोमोई यानी कि जो म्युनिसिपल काउंसिल होती थी इसमें 30 मेंबर होते थे, और 30 मेंबर कैसे, 5-5 मेंबर्स की 6 कमिटीज हुआ करती थी।
5-5 मेंबर्स की यहाँ पर 6 कमिटीज हुआ करती थी। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सभी जो थी, किसी कोई एग्रीकल्चर देखती थी, ठीक है, कोई मार्केट देखती थी, कोई टोल कलेक्शन देखती थी, इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे। उसके अलावा इस ज़माने में टैक्सेस आपको मिलेंगे, जैसे पिंडकार, ये जो है गांव जो थे टैक्स देते थे उसे पिंडकार कहा जाता था। पिंड नाम से ही पता चल रहा है, पिंड यानी कि गांव, और पिंड कर यानी कि गांव से लिया जाने वाला टैक्स। प्रणया एक इमरजेंसी टैक्स हुआ करता था। विष्ठि, ये 2018 में पूछा भी जा चुका है पेपर में, ठीक है, 2018 में पेपर में, 2019 में पूछा जा चुका है। Tax payable in labour that is force labour, यानी कि राज्य को एक तो टैक्स दिया जाता था और कुछ लोग राज्य को टैक्स नहीं देते थे, तो ऐसे में क्या होता था, टैक्स ना लेकर उनसे क्या किया जाता था, उनकी सर्विस ले ली जाती थी। कि जैसे एक हफ्ते में, पूरे हफ्ते में एक दिन आप साम्राज्य के लिए काम करोगे और उसकी सैलरी आपको नहीं मिलेगी, तो वो टैक्स के रूप में मान लिया जाता था, उसे कहा जाता था विष्ठि। डायरेक्ट पेपर में क्वेश्चन आ चुका है 2019 में प्रीलिम्स में कि विष्ठि का मतलब क्या है, ठीक है। तो विष्ठि एक फोर्स लेबर थी जो टैक्स के रूप में करवाई जाती थी। परिहारक, ये वो विलेजेस होते थे जिनसे टैक्स नहीं लिया जाता था मौर्यन जमाने में, तो याद रखेंगे परिहारक का मतलब क्या है। अयोध्यास, अयोध्यास क्या थे, ये वो गांव थे जो कि टैक्स नहीं देते थे लेकिन सोल्जर्स की सप्लाई देते थे। सेना में जो सोल्जर्स जाते थे वो ये अयोध्यास गांव से जाते थे। उसके अलावा धर्मस्थैयास किसको कहते थे, सिविल कोर्ट्स को, और कंटक शोधना कहा जाता था क्रिमिनल कोर्ट्स को, ठीक है। तो धर्मस्थैया और कंटक शोधना refers to which of the following during Mauryan times, ठीक है। तो ये रेफर करता है किसको, सिविल और क्रिमिनल कोर्ट्स को। उसके अलावा यहां पर कहता है कि कॉपर मासिका, कॉपर मासिका क्या है, कहता है ये एक प्रकार की टोकन करेंसी थी, ठीक है, जो कि आपको देखने को मिलेगा। जैसे अगर बात करें मौर्यन जमाने में, ठीक है, तो यहाँ पर जो मेन जो करेंसी चलती थी वो चलता था सिल्वर का पंच मार्क्ड कॉइन्स। सिल्वर के पंच मार्क्ड सिक्के चलते थे, चांदी के पंच मार्क्ड सिक्के मौर्यन जमाने में चला करते थे। लेकिन आपको कॉपर की मासिका भी दिखेगी, कॉपर के सिक्के भी चलते थे जिसको मासिका कहा जाता था, और इसका 1/4 वैल्यू का जो सिक्का होता था उसको ककीनी कहा जाता था। तो याद रखेंगे मासिका और ककीनी ये दोनों कॉपर के बने होते थे, बस यूनिट इनकी थोड़ी अलग होती थी, ठीक है। चलिए, उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर याद रखेंगे, एक कंफ्यूजिंग पॉइंट यहां पर आपका दूर होने वाला है। दरअसल जब हम history पढ़ते हैं, 16 महाजनपद पढ़ते हैं, तो एक बार जिक्र आता है, एक बार जिक्र आता है कि भाई चेदी एक महाजनपद हुआ करता था, ठीक है। अगर आप भारत का नक्शा बनाएंगे, ठीक है, भारत का नक्शा आप बनाएंगे तो यहाँ पर कहीं पर चेदी महाजनपद हुआ करता था। तो चेदी जो था एक महाजनपद, एक साम्राज्य था। कब? 16 महाजनपद के ज़माने में, यानी कि 600 से 300 बीसी के ज़माने में। दूसरा चेदी का नाम फिर से आता है, वो है चेदी डायनेस्टी। और ये जो चेदी डायनेस्टी है ये फर्स्ट सेंचुरी बीसी के आसपास मिलेगी, यानी कि 100 बीसी के आसपास मिलेगी ये डायनेस्टी। एक चेदी का मतलब है 16 महाजनपद वाला साम्राज्य, एक चेदी का मतलब है उड़ीसा के रीजन में कलिंग क्षेत्र में एक डायनेस्टी, जिसे महामेघ वर्मन डायनेस्टी भी कहा जाता है, जिसके शासक आपको कौन मिलेंगे? राजा खारवेल। और ये कहाँ मिलेंगे आपको? उड़ीसा में। तो याद रखेंगे, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करनी है। एक चेदी जो था वो महाजनपद था, एक चेदी जो है वो यहाँ पर डायनेस्टी है कलिंग रीजन में, ठीक है। दोनों अलग अलग चीज हैं, इस चीज का याद रखेंगे। उसके अलावा यहाँ पर कुछ टाइटल्स हैं, वो इंपॉर्टेंट आप देख सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर पूछ सकता है कि एक ब्राह्मण टाइटल किसका था, जिसको द्विजकुला वर्धना भी कहा जाता था, या फिर जिनको त्रिसमुद्राधिपति भी कहा जाता था, या फिर बेनकटारेश्वर स्वामी भी कहा जाता था। ये सभी टाइटल आपको मिलेंगे गौतमी पुत्र सतकर्णी के, जो कि सातवाहन साम्राज्य के शासक थे। सातवाहन साम्राज्य कहाँ मिलेगा? महाराष्ट्र के रीजन में, पोस्ट मौर्यन जमाने में। कब? पोस्ट मौर्यन जमाना मतलब 200 बीसी से लगभग 300 एडी का जो जमाना है, इसे पोस्ट मौर्यन फेज कहते हैं। महाराष्ट्र के रीजन में सबसे महान सातवाहन शासक थे गौतमी पुत्र सतकर्णी, उनके टाइटल आपको दिखेंगे। उसके अलावा गुप्ता काल की अगर बात करें, गुप्ता काल में समुद्रगुप्त के इंपॉर्टेंट टाइटल्स आपको मिलेंगे। नेपोलियन कहा जाता था, ये तो सब जानते हैं। चलिए, लिच्छवी दुहित्रा, ठीक है, इस टाइटल को याद रखेंगे। लिच्छवी दुहित्रा किसको कहा जाता था? समुद्रगुप्त को लिच्छवी दुहित्रा कहा जाता था। उसके अलावा चंद्रगुप्त टू को क्या कहा जाता था? विक्रमादित्य। तो कई बार चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहते हैं। साथ में याद रखेंगे सिम्हा विक्रम भी इनको कहा जाता था। उसके अलावा कुमार गुप्त जो थे, जिन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी, इन्होंने टाइटल अडॉप्ट किए थे शंकरादित्य और महेंद्रादित्य। पूछ लेगा कि शंकरादित्य और महेंद्रादित्य टाइटल किन्होंने अडॉप्ट किए थे, तो वो गुप्ता शासक कुमार गुप्त ने किए थे, जिन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना भी की थी। उसके अलावा गुप्ता जमाने में आपको साम्राज्य जो डिवाइडेड होता हुआ नजर आएगा वो इस तरह से नजर होता आएगा कि सबसे पहले आपको मिलेगा देश या फिर भुक्ति, यानी कि राज्य को क्या कहा जाता था? देश या फिर भुक्ति, ठीक है। और उसके बाद आपको प्रदेश मिलेगा और फिर विषयाज, ठीक है, देश, भुक्ति, विषयाज फिर उसके बाद आपको मिलेंगे। इसके अलावा कहता है कि यहाँ पर, ठीक है, गिल्ड हुआ करती थी और गिल्ड्स के थ्रू व्यापार हुआ करता था। गिल्ड मतलब व्यापारी लोगों के संगठन यहाँ पर हुआ करते थे, ठीक है, और व्यापारी संगठन हुआ करते थे और जो व्यापार संगठन के हेड हुआ करते थे उनको कहा जाता था नगर श्रेष्ठिन, ठीक है, नगर श्रेष्ठिन यहाँ कहा जाता था जो व्यापारी संगठन के हेड हुआ करते थे। और चीफ मर्चेंट्स जो होते थे उनको सार्थवाह कहा जाता था। और ये सार्थवाह जो होते थे ये वो लोग होते थे जो घूम घूम कर व्यापार करते थे, एक जगह से दूसरी जगह जाने वाला ट्रेड करते थे। गुप्ता काल के अंदर ऑफिसर्स और उनकी आपको काम आपको मिलेंगे, जिसे महादंड नायक चीफ जस्टिस को कहते थे, संधि विग्रह कहते थे जो कि war and conciliation post war यानी कि जो संधि वगैरह करवाने वाले ऑफिसर थे, ठीक है। भंड, ठीक है, भंडगार अधिकृत आपको मिलेंगे जो कि रॉयल ट्रेजरी को देखते थे। महाअक्षपटलिक जो कि अकाउंट का डिपार्टमेंट यहाँ पर देखते थे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो रेड कलर में मार्क हैं उन पर फोकस खास करेंगे, बाकी पर नज़र एक बार डाल लेंगे, ठीक है। गुप्ता ज़माने में आपको टैक्सेस जो मिलेंगे अलग अलग, यहाँ पर जैसे देख सकते हैं हलीदंड जो कि प्लग टैक्स है खेत को जोतने का, बलि जो कि एक ऑपरेसिव टैक्स था लोगों के ऊपर, वातभूत टैक्स, ये बड़ा अजीब टैक्स है, यहाँ पर कोई भी किसी प्रकार का रिचुअल जो करता था उसको वातभूत टैक्स देना होता था। अब यहाँ पर एक चीज़ याद रखेंगे, गुप्ता काल वो जमाना था, गुप्ता काल वो जमाना था जहां पर व्यापार तो डिक्लाइन हुआ, ट्रेड तो डिक्लाइन हुआ, लेकिन जो टैक्सेस की संख्या थी वो बहुत बढ़ गई। नंबर ऑफ टैक्सेस बहुत अन्य अन्य प्रकार के अजीबो गरीब टैक्सेस गुप्ता काल में देखने को मिलते हैं, जिसमें आपको वातभूत टैक्स से देखने को मिल जाता है कि हाँ भाई अलग अलग प्रकार के टैक्सेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। भोग जो होता था उसमें राजा का एक शेयर होता था जो भी किसान खेती करता था, ठीक है। उद्रंग जो था वाटर टैक्स, ठीक है। ऊपर ही करा जो हुआ करता था ये ऐसे किसानों से लिया जाता था जो कि किराए पे खेत लेकर खेती करते थे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर्स टैक्स जो हुआ करता था सर्वशिष्ट, वो फोर्स टैक्स हुआ करता था। इसके अलावा हमने बात करी कि श्रेष्ठीज क्या होते थे, ये वो व्यापारी होते थे जो एक जगह सेटल होकर व्यापार करते थे, जो किसी एक जगह पे सेटल्ड हैं और वहां से उनका व्यापार चल रहा है। सार्थवाह वो व्यापारी होते थे जो कि अपना कारवां लेकर चलते थे एक जगह से दूसरी जगह और फिर उस कारवे के हिसाब से व्यापार यहाँ पर करते थे। उसके अलावा अग्रहारा, ये टैक्स फ्री लैंड ग्रांट्स होते थे जो ब्राह्मणों को दिए जाते थे, यानी कि ब्राह्मणों को कुछ ज़मीन दान में देने की प्रैक्टिस शुरू की गई थी। सातवाहन साम्राज्य के ज़माने में ही ब्राह्मणों को और बुद्धिस्ट साधुओं को ज़मीनें दान में देने की प्रैक्टिस शुरू की गई और उन ज़मीनों से उनसे टैक्स भी नहीं लिया जाता था। ऐसे ही गुप्ता काल में ये ट्रेडिशन जारी रहा, ब्राह्मणों को ज़मीनें दान में दी जाती थी और बिना टैक्स के दी जाती थी, और ऐसी ज़मीनों को कहा जाता था अग्रहारा, ठीक है, अग्रहारा कहा जाता था।
गुप्ता काल के ज़माने में ज़मीनें जो डिवाइडेड थी वो आपको देखने को मिलेंगी। तो इन कीवर्ड्स को याद रखेंगे, आपसे पूछ सकता है इसका मतलब क्या है, इस कीवर्ड का मतलब क्या है। क्षेत्र भूमि जो कि जिसको कल्टीवेट, जिस पर खेती की जाएगी, जिस पर खेती नहीं की जाएगी उस जमीन को खिल कहा जाता था, ठीक है। वस्तु भूमि, वास्तु भूमि जहां पर रहा जाएगा, जहां पर घर बनाएंगे, ठीक है। चारागाह भूमि नाम से पता चल रहा है। अप्रहता भूमि, अप्रहत भूमि फॉरेस्ट लैंड को कहा जाता था, ठीक है। तो बोल देगा खिला एंड अप्रहता, खिला and Aprahata are the types of which of the following? Trade, war, agreements या फिर लैंड, ठीक है। बोलेगा खिला और अप्रहता ये किस चीज के प्रकार हैं भारत के इतिहास में, तो आपको पता होना चाहिए जमीनों के प्रकार हैं। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट जो चीज गुप्ता काल में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य जो थे, चंद्रगुप्त द्वितीय, इनके उज्जैन के दरबार में, इनके उज्जैन के दरबार में आपको नवरत्न मिलेंगे, यानी कि 9 बड़े स्कॉलर मिलेंगे। कौन से? कालिदास मिलेंगे, अमर सिन्हा मिलेंगे, वराहमिहिर, धन्वंतरी, ठीक है। इन पर नजर जरूर डालेंगे। सबसे बड़े स्कॉलर कालिदास, अभिज्ञान शकुंतलम, मालविका अग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम, ऋतु संहारा, मेघदूतम, ठीक है, इन सब के लेखक। अमर सिन्हा जिन्होंने अमर कोश लिखी, यानी कि वोकैबुलरी लिखी संस्कृत की। उसके अलावा वराहमिहिर जो कि उस समय एक बड़े एस्ट्रोनॉमर थे, ठीक है, और इन्होंने बृहत कथा लिखी, बृहत जातका लिखी। उसके अलावा धन्वंतरी जो कि फिजिशियन थे, घटक अपारा जो कि स्कल्पचर और आर्किटेक्चर थे, शंकु एक शिल्पशास्त्र थे, कहापना का ज्योतिषशास्त्र थे, वरारुचि जिन्होंने प्राकृत प्रकाश यानी कि प्राकृत की ग्रामर लिखी, और वेताल भट्ट जो कि मंत्रशास्त्र एक मजिशियन हुआ करते थे, ठीक है। तो यहाँ पर इन 9 रत्नों के ऊपर भी डायरेक्ट, क्योंकि कीवर्ड्स आधारित हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन 2020 में आया था। 2020 में नवरत्नों के ऊपर क्वेश्चन आया था, अमर सिन्हा का जिक्र उस क्वेश्चन में था, आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए उसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें, एक इंपॉर्टेंट टर्म मिलती है आपको, फौगुजी। फौगुजी क्या है? दरअसल ये रिकॉर्ड है किसका? फाहियान का। फाहियान भारत में आए थे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के ज़माने में। गुप्ता काल में फाहियान आते हैं भारत में, यात्रा करते हैं, अपने रिकॉर्ड्स जो लिखते हैं वो फौगुजी नाम की किताब में लिखते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखेंगे। हालांकि सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें बुक्स और उनके राइटर्स को डिस्कस कर लेंगे और सारे एक बार में खत्म। उसके अलावा यहाँ पर इंपॉर्टेंट कीवर्ड है एरन इंस्क्रिप्शन, ठीक है। बाकी इंस्क्रिप्शन हम पढ़ते रहते हैं, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको सती का जिक्र मिलता है और गुप्ता काल, लेटर गुप्ता काल में भानुगुप्त शासक थे जब आपको ये जिक्र मिलता है। उसके अलावा इंपॉर्टेंट एक और कीवर्ड है कर्ण सुभर्ण। ये क्या है? दरअसल पोस्ट गुप्ता काल में, बंगाल के क्षेत्र को गौड़ कहा जाता था, गौड़, जहां पर शासक मिलेंगे शशांक। तो शशांक ऑफ गौड़ यानी कि बंगाल के शासक थे। और बंगाल की जो कैपिटल थी इस वक्त उसको कहा जाता था, बंगाल की कैपिटल थी कर्ण सुवर्ण। इसके अलावा पोस्ट गुप्ता यानी कि गुप्ता काल का जो जमाना था, भारत का मैप आपको इस तरह से दिखेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको कर्ण सुवर्ण, यहाँ पर गौड़ साम्राज्य मिलेगा। उसके अलावा यहाँ पर मौखरीज मिलेंगे, इनकी कैपिटल है कन्नौज। यहाँ पर आपको मिलेंगे मैत्रकाज, इनकी कैपिटल आपको वल्लभी मिलेगी। उसके अलावा लेट गुप्ताज की कैपिटल पाटलिपुत्र आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको पुष्यभूतिज मिलेंगे जिनकी कैपिटल है स्थानेश्वर। अब यहाँ पर फिर से एक टर्मिनोलॉजीज वाला क्वेश्चन, साम्राज्य और उनकी कैपिटल आपको पता होनी चाहिए, इस पे भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। साम्राज्य और उनकी कैपिटल, ठीक है, तो कुछ नहीं, बस इस तरह से Maukharis of Kannauj, Maitrakas of Vallabhi, Pushyabhutis of Thanesar. जब भी याद रखेंगे किसी भी साम्राज्य को बोलें तो हर साम्राज्य को उसकी कैपिटल के साथ ही याद रखें। जैसे Maitrakas of Vallabhi, Pushyabhutis of Thanesar, ऐसा बोलने से आपकी आदत ऐसी बन जाएगी, आपके जब भी आप बोलेंगे बाय डिफॉल्ट अपने आप कैपिटल साथ में निकलेगी, उसका जिक्र जरूर होगा। उसके अलावा यहाँ पर वटापी कोंडा टाइटल किसका था? पल्लव शासक नरसिम्ह वर्मन का टाइटल था वटापी कोंडा। और इन्होंने क्या किया था? चालुक्यन शासक, चालुक्यन साम्राज्य की जो कैपिटल थी वटापी, उसको डिस्ट्रॉय करके खुद को एक टाइटल दिया था। तो पूछ सकता है कि ये किसने खुद को दिया था। इसके अलावा अगर बात करें 300 से 750 एडी में, 300 से 750 एडी में साउथ इंडिया में आपको तीन प्रकार के गांव दिखेंगे। एक गांव जिसको उर कहा जाता था, यहाँ पर जो किसान हुआ करते थे वो सभी लोग रहते थे, ठीक है, किसान यहाँ पर रहा करते थे और टैक्स वगैरह दिया करते थे, उर कहा जाता था। तो उर क्या है? गांव का टाइप। सभा जो है, यहाँ पर सभा जो गांव होते थे या फिर असेंबली हुआ करती थी, ये यहाँ पर ब्रह्मदेया विलेजेस के जो लोग होते थे, ब्रह्मदेया मतलब ऐसे गांव जिनकी जमीन जो है टैक्स फ्री लैंड ग्रांट्स दी गई है ब्राह्मणों को। तो ब्राह्मणों को जो गांव दिए जाते थे दान में विदाउट टैक्स, उनको ब्रह्मदेया कहा जाता था, ठीक है। और ऐसे जो गांव हैं, उन गांव का जो ग्रुप है उन्हें सभा कहा जाता था। यानी कि सभा में आपको कौन मिलेंगे? ज्यादातर आपको ब्राह्मण यानी कि सिंगल कास्ट के लोग मिलेंगे। उसके अलावा नगरम, नगरम कौन से एरियाज थे? नगरम वो एरियाज थे जहां पर व्यापारी लोग रहते थे, ट्रेडर्स और मर्चेंट्स रहते थे, ठीक है। तो ये तीन टाइप की याद रखेंगे, साउथ इंडिया में गांव हुआ करते थे।
साउथ इंडिया की history में एक फेज़ है जिसको कहते हैं 300 BC से 300 AD का फेज़। इसे कहा जाता है संगम एज। संगम एज, दरअसल इसे संगम एज इसलिए कहते हैं क्योंकि डीप साउथ को अगर आप देखेंगे, ये तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु केरला वाला रीजन, यहाँ पर हमें जो इतिहास इसका पता चलता है वो कैसे पता चलता है? दरअसल हमारे पास कुछ लिटरेचर हाथ लगा, हमने उस लिटरेचर को पढ़ा, तो उस लिटरेचर को पढ़ने से हमें पता चला कि ये जो किस समय की बात कर रहा है, लगभग इस समय की बात कर रहा है। और ये जो समय है, इस समय में इस पूरे रीजन में, खासतौर पर मदुरई में, मदुरई के अंदर 3 बार बड़ी गैदरिंग्स हुई थी जिनको संगम कहा गया। गैदरिंग मतलब संगम, संगम मतलब गैदरिंग। तो 3 बड़ी गैदरिंग्स हुई और उन गैदरिंग्स में, मदुरई में जो गैदरिंग होती है, ठीक है, यहाँ पर जो गैदरिंग्स होती है इसमें क्या करते हैं, स्कॉलर्स आते हैं, पोएट्स आते हैं, राइटर्स आते हैं, फिलोसोफर्स आते हैं। ये क्या करते हैं, लिटरेचर को कंपाइल करते हैं, लिटरेचर को कंपाइल करते हैं, हिस्टोरियंस आते हैं, ये सारी चीज़ें, प्लेज, नाटक लिखने वाले लोग आते हैं, प्ले राइटर्स, और बैठ कर कंपाइल करते हैं लिटरेचर को। और वो लिटरेचर हमें हाथ लगा, जब हमने उस लिटरेचर को पढ़ा तो हमें पता चला कि संगम जब हुआ था, संगम के दौरान इन लिटरेचर को कंपाइल किया गया। और ये संगम कब हुए? इस ज़माने में। इस ज़माने में संगम हुए तो हमने कहा ये संगम एज है। और संगम के दौरान जो लिटरेचर हमारे हाथ लगा उससे हमें इस सोसाइटी के बारे में पता चलता है। तो हमने कहा वो लिटरेचर क्या है, वो संगम लिटरेचर है। तो इस ज़माने में 300 से 300 AD में, 300 BC से 300 AD में डीप साउथ की history में 3 बार बड़ी गैदरिंग्स होती है जिसको 3 संगम कहा गया। एक ओल्ड मदुरई में होती है, फिर कपाटापुरम और फिर मदुरई में। और प्रेसिडेंट होते हैं अगस्त्यार, ठीक है, और यहाँ पर अगस्त्यार के 12 डिसाइपल्स और यहाँ पर नक्कीकार, ठीक है, इस चीज़ को याद रखेंगे। उसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखें डीप साउथ का मैप इस ज़माने में, तो आपको साम्राज्य कैसे दिखेंगे? यहाँ पर आपको जैसे मिलते हैं चेराज, ठीक है, यहाँ पर आपको मिलते हैं चेराज, यहाँ पर आपको साम्राज्य मिलता है पांड्याज का, यहाँ पर चेराज का, और ये जो साम्राज्य आपको दिख रहा है यह है चोलाज का साम्राज्य। कब? 300 BC से 300 AD में, डीप साउथ में। 2023 में जो क्वेश्चन आता है वो इसी मैप से आता है और बहुत सिंपल है, अगर आपने ठीक से किसी ने भी पढ़ा होगा तो उसे पता, वो इसका आंसर बड़े आसानी से कर सकता था। जैसे कि जो चेरा लोग हैं, इनकी जो कैपिटल है, ठीक है, चेरा लोगों की कैपिटल यहाँ मिलेगी आपको, वो थी वंजी। और चेरा लोगों का एक इंपॉर्टेंट पोर्ट था, इनका जो इंपॉर्टेंट पोर्ट था वो था मुचीरी।
मुचीरी या फिर मुजीरिस भी कहीं कहीं लिखा होता है। तो चेरा साम्राज्य की कैपिटल क्या है? वंजी। पोर्ट कौन सा है? मुचीरी। ऐसे ही पांड्या साम्राज्य की जो कैपिटल है वो क्या है? मदुरई, जहां पर संगम होते हैं। और वैसे ही पांड्या साम्राज्य का इंपॉर्टेंट बंदर क्या है, बंदरगाह है, वो है कोरकई, जो कि सवाल में पूछा गया था। उसी तरह से चोला साम्राज्य की जो कैपिटल थी यहाँ पर, ठीक है, वो आपको मिलेगी, चोला साम्राज्य की कैपिटल वो मिलेगी उरैयूर, ठीक है। इस जमाने के जो चोलास थे इनकी कैपिटल आपको मिलेगी उरैयूर। और इनका जो इंपॉर्टेंट बंदरगाह पोर्ट था वो था कावेरीपट्टनम, कावेरीपट्टनम जिसको पुहार भी कहा जाता है। और अगर आप 2023 का पेपर उठा के देखेंगे तो उसमें आपको तीन शब्द मिलेंगे, कौन कौन से? एक आपको मिलेगा मुचीरी, एक आपको मिलेगा कोरकई और एक आपको मिलेगा पुहार। और कहेगा ये तीनों जो शब्द हैं इसका मतलब क्या है, तो ये क्या है? बंदरगाह। अब आपकी जिम्मेदारी ये है कि आप इन साम्राज्यों के कैपिटल्स को याद रखें, क्योंकि कल को आपसे कैपिटल्स पूछ सकता है। तो अब आपकी जिम्मेदारी है कैपिटल्स को याद रखना। एग्जामिनर एक स्टेप ऊपर जाकर सोच सकता है। ये क्वेश्चन जितना आसान लग रहा है ये मुश्किल बन सकता था। दरअसल इस क्वेश्चन में 2023 में क्या पूछा गया था? पूछा गया कि कोरकई, मुचीरी एंड पुहार, इनका मतलब क्या है, इनका मतलब बता दो। ये क्वेश्चन मुश्किल बन जाता अगर सिर्फ कोरकई और मुचीरी ऑप्शन में देता, पुहार का जिक्र नहीं करता। ये तो पुहार का जिक्र कर दिया, इससे क्या होता है, बच्चों को ज्यादातर पुहार याद रह जाता है। क्यों? क्योंकि पुहार यहां पर जो है वो इस तरह से जुड़ा हुआ है, कावेरी पट्टनम जो पोर्ट है उसको पुहार भी कहा जाता है। तो ये फैक्ट याद रह जाता है कि कावेरी पट्टनम को पुहार भी कहा जाता है। तो जैसे ही यहां पर पुहार दिखा ये क्वेश्चन आसान बन गया। अगर यहां से पुहार नहीं दिखता, सिर्फ दो शब्दों का इस्तेमाल होता, तो ये क्वेश्चन मुश्किल बन जाता। और इस जमाने में संगम जमाने की जो सोसाइटी थी उसमें आपको देखने को मिलेंगे अंधनार्स जिनको प्रीस्ट कहा जाता था, अरासर्स यानी कि जो शासक होते थे, वैसियासर्स जो ट्रेडर्स होते थे, और वेल्लालाज जो कि किसान होते थे। तो कई बार पूछ लेता है वेल्लालाज का मतलब क्या है, तो जो किसान हुआ करते थे संगम जमाने में उनको वेल्लालाज कहा जाता था, ठीक है। उसके अलावा तोलक्का पीएम क्या है? तोलक्का पीएम एक संगम जमाने का टेक्स्ट है जो कि तमिल ग्रामर की बात करता है। तोलक्का पीएम तमिल ग्रामर में का टेक्स्ट है जो कि तोलक्का पीआर के द्वारा लिखा गया है, तोलक्का पीआर के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर समाज जो था वो दो हिस्सों में आपको बटा हुआ देखने को मिलेगा, जहां पर आपको व्यारिनतार्स देखने को मिलेंगे जो कि हाई बॉर्न थे, और इलिपी रप्पलर यानी कि जो लो बॉर्न आपको देखने को मिलते हैं। उसके अलावा ज़मीन को किस तरीके से बांटा गया था, कुरुवर्स जो था जहाँ पर हिली एरिया थे, हंटर्स रहते थे, मरावर्स जहाँ पर वॉरियर्स बैरन लैंड्स थे, कुरुम्बर्स यानी कि जहाँ पर शेपर्ड्स रहते थे, पशुपालक, और वेल्ललार्स जहाँ पर किसान रहते थे, और परोदवार्स जहाँ पर फिशरमैन्स रहते थे। इन टर्म्स को याद ज़रूर रख लेंगे क्योंकि लास्ट पेपर में ही बंदरगाह पूछे हैं संगम ज़माने के, तो संगम ज़माने में किस तरह से ज़मीन को बांटा गया था ये भी पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कुरुवार्स, मरावार्स, कुंबर्स, वेल्ललार्स और पदावार्स, ये वर्स वर्स रस रस लास्ट में लग रहा है, याद रखेंगे। पुराने ज़माने में, संगम ज़माने में ज़मीन का बंटवारा था और कौन सा क्या था, Kuruvars hunters, Maravars warrior, Kurumbars shepherd, Vellalars तो अब आपको याद रहेगा कि किसान को कहते थे, और परोदवर्स फिशरमैन को कहा जाता था। इसके अलावा अगर यहाँ पर देखें धर्म इस ज़माने में कैसा होता था, तो ब्राह्मणिज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म सब एक साथ एग्जिस्ट कर रहा था। कीवर्ड जो आपको मिलेगा वो ये कि यहाँ पर देवरंद कल्ट आपको मिलता है। Devarand cult that is worship of 5 god. तो देवरंद कल्ट जो है कहाँ पर फेमस होता था? साउथ इंडिया में प्रैक्टिस होता था संगम जमाने में। देवरंद कल्ट का मतलब क्या है? 5 भगवानों की पूजा। तो कीवर्ड आपको क्या मिलता है यहाँ पर? देवरंद। भगवान कौन से थे? मुर्गन भगवान, शिव भगवान, कृष्ण, बलराम और इंद्र की यहाँ पर पूजा होती थी, ठीक है। उसके अलावा कपालिका सेक्ट, ये भी एक कीवर्ड है। तो कपालिका सेक्ट जो है ये भगवान शिव की पूजा करने वाले लोगों का एक संप्रदाय है, ठीक है। भगवान शिव की पूजा करने वाले लोगों का एक संप्रदाय है, ठीक है, कपालिका सेक्ट। उसके अलावा वीरागल वर्शिप क्या है? वीरागल वर्शिप जो है ये एक स्टोन वर्शिप है, ठीक है, हीरो स्टोन वर्शिप। यानी कि अगर कोई व्यक्ति, कोई वॉरियर, कोई योद्धा की जब मृत्यु हो जाती थी तो उसको दफनाया जाता था, उसके कब्र के ऊपर, उसके एरिया के ऊपर बड़े बड़े पत्थर खड़े कर दिए जाते थे और फिर उनकी पूजा की जाती थी। हीरो वर्शिप भी यहाँ पर होती थी। इसके अलावा इंपॉर्टेंट कीवर्ड आपको संगम जमाने के मिलते हैं, तोलक्का पीएम, जो कि तमिल ग्रामर पर लिखा गया टेक्स्ट है तोलक्का पीआर के द्वारा। यहाँ पर हम जब लिटरेचर कवर करेंगे तो उसमें इन सबको दोबारा ज़रूर कवर करेंगे, लेकिन मैंने इसको यहाँ पर सेपरेटली इसलिए कवर करा है क्योंकि साउथ इंडिया की history से जुड़े हुए जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं उनमें ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इनको यहाँ पर भी डाल दिया गया। तोलक्का पीएम ग्रामर में लिखा गया। उसके अलावा 18 मेजर वर्क्स जो हैं जिनमें से कुछ आपको देखने को मिलेंगे। 8 एंथोलॉजी जिसको एट्टू गोठाई भी कहते हैं, एट्टू टोगाई इनको कहते हैं, जिसको यानी कि 8 पोएम्स आपको मिलेगी। 10 इडलीज यानी कि 10 पट्टू पट्टू इनको कहते हैं, पट्टू पट्टू मतलब 10 पोएम्स का आपको ग्रुप मिलेगा। यहाँ पर 8 पोएम का ग्रुप आपको देखने को मिलता है। थिरुक्कुरल जो है ये थिरुवल्लुवर ने लिखी है, जो कि एथिक्स की बात करता है, और थिरुवल्लुवर का रेफरेंस कई बार भारत सरकार ने भी दिया है, तो इस चीज़ को याद रखेंगे, ठीक है। और पालामौली जो है ये भी मॉरल वैल्यूज़ की बात करता है। तो इस तरह से आप देखते हैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें। उसके अलावा सिलप्पादिकरम, ये एक लव स्टोरी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, ये लव स्टोरी है, ठीक है, और ये लिखी है इलंगो अडिगल ने। और इसी लव स्टोरी का एक सीक्वल आपको मिलेगा मनी मेकलाई। मनी मेकलाई लिखी है सीतालाई सत्तनार ने, ठीक है, इस फैक्ट को इनको याद रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट कीवर्ड, और यहाँ पर ये सभी जितने इंपॉर्टेंट ancient history में कीवर्ड्स थे, जनरल कीवर्ड्स, ठीक है। इसके अलावा कीवर्ड्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन फिर वो पूरी क्लास history की बन जाएगी। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं वो आपको किस तरह से मिलेंगे, जैसे कि ऑथर्स, लिटरेचर, राइटर्स, उनको हम सेपरेटली डील कर लेंगे, वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा कभी भी कीवर्ड के मामले में एक और चीज़ याद रखेंगे, हर साम्राज्य को जब भी पढ़ें तो उस साम्राज्य की कैपिटल उस साम्राज्य के साथ याद रखें। जैसे कि मौर्यास बोलें तो मौर्यास ऑफ पाटलिपुत्र बोलें, मौर्यास ऑफ पाटलिपुत्र, ठीक है, कभी भी बोलें, ठीक है, कभी भी बोलें। राष्ट्रकूट ऑफ मान्यखेता, ठीक है, इस तरह से याद करें। सातवाहन ऑफ प्रतिष्ठान, इस तरह से याद रखें। मौखरीज ऑफ कन्नौज, आप कभी भी यादवाज ऑफ देवागिरी, आपको कभी भी ये कंफ्यूजन नहीं होगी कि इसकी कैपिटल क्या है। और फिर उससे एक फ़ायदा ये होगा, टर्म पर आधारित क्वेश्चन अगर आएगा कि ये किसकी कैपिटल है, कैपिटल्स का मिलान करो, तो आप उसका जवाब दे सकते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों सेशन में हमने जितनी इंपॉर्टेंट ancient history की टर्म्स थी आपको समझ आई, और आने वाली वीडियो में ऐसे ही history से जुड़ी हुई स्पेसिफिक वीडियोस लेकर आते रहेंगे और 2024 के एग्जाम के लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स पढ़ते रहेंगे, ठीक है। चलिए तो दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, ठीक है। सभी दोस्तों को गुड इवनिंग, और मेरे ख्याल से आप सभी की तैयारी बढ़िया चल रही है। 2024 का अब समय आ चुका है, तो मॉक टेस्ट पर आप फोकस करेंगे। जनवरी शुरू हो चुका है, मॉक टेस्ट ज़रूर लगाएंगे, भले ही पूरा ना लगा पाएँ, आधा ज़रूर लगाएंगे, अपनी रिवीजन टेस्ट के साथ अब करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास के अंदर, ठीक है, ठीक है। दोस्त कैपिटल्स का मैं ये कह रहा हूं कि जब भी किसी भी साम्राज्य को आप पढ़ें तो उस साम्राज्य के नाम के साथ उसकी कैपिटल को एक साथ याद करें। जैसे मौर्याज मत बोलिए, कभी भी ये मत बोलिए मौर्याज, हमेशा बोलिए मौर्याज ऑफ पाटलिपुत्र। कभी भी ये मत बोलिए कि चोलाज, हमेशा बोलिए Cholas of Thanjavur, Cholas of Uraiyur, Pandyas of Madurai, ठीक है, चेराज ऑफ वंजी, हमेशा ऐसे बोलिए। इससे क्या होगा, साम्राज्य के साथ आपकी कैपिटल आपको हमेशा याद रहेगी, कोई ट्रिक वगैरह नहीं बनानी पड़ेगी, आपके दिमाग में इस तरह से बैठ जाएगी कि कभी भी आपको समस्या नहीं आएगी।
ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर मेरे ख्याल से जो भी हमने पढ़ा आपको समझ आया है। अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, वरना क्लास को यहाँ पर कंक्लूड करते हैं, ठीक है। और पॉलिटी भी करेंगे शुरू दोस्त, ठीक है। फिलहाल history यहाँ पर लेते हैं और इंपॉर्टेंट वीडियोस आने वाली हैं बुद्धिज्म पर, जैनिज्म पर, काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से, आसान तरीके से चीज़ों को पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, मगध के इंपॉर्टेंट है कैपिटल, जैसे अगर बात करें बाद में सबकी कैपिटल जो है पाटलिपुत्र रही है। हरियंका डायनेस्टी में उद्याइन ने कैपिटल को राजगीर से पाटलिपुत्र शिफ्ट कर दिया था। तो उद्याइन से पहले का जो समय है उसके अंदर तो आपको कैपिटल जैसे अजातशत्रु के ज़माने में राजगीर दिखेगी और बिंबिसार के ज़माने में राजगीर दिखेगी। बाद में उद्याइन पाटलिपुत्र शिफ्ट कर देते हैं। शिशुनाग कुछ समय के लिए टेम्परेरीली कैपिटल को वैशाली शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। तो शिशुनाग के ज़माने में टेम्परेरीली वैशाली चली जाती है, वरना ज़्यादातर पाटलिपुत्र रहती है। शुरुआत में उद्याइन से पहले राजगीर मिलेगी, बाद में आपको ज़्यादातर पाटलिपुत्र ही मिलती है। तो आप याद रख सकते हैं कि मगध में जो साम्राज्य था वो पाटलिपुत्र ही उनकी आपको कैपिटल देखने को मिलती है, ठीक है। चलिए, तो मिलते हैं अगली क्लास में दोस्तों, तब तक पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।